Let's say आप उन करोड़ों लोगों में से नहीं हो जो बिना सोचे समझे इन्वेस्ट करते हैं, गेट रिच क्विक स्कीम्स ढूंढ रहे हैं और ऐसा मानते हैं कि 25-30% रिटर्न्स तो पक्का कमा लेंगे। लेट्स से आप उन चंद लोगों में से हो जो प्रॉपर प्लानिंग, रैशनल एक्सपेक्टेशंस के साथ इन्वेस्ट करते हो और इन्वेस्टिंग सीखते भी हो। पर क्या आपने अपना डिवोर्स प्लान किया है? नहीं, मेरा मतलब है कि डिवोर्स के वर्स्ट केसेस में हस्बैंड की 50% वेल्थ वाइफ को चली जाती है। I am sure आप तो जानते ही होंगे। फिर चाहे कैश हो, शेयर्स हो या प्रॉपर्टी, आधा कटेगा। तो क्या आपका फाइनेंशियल प्लान डिवोर्स की पॉसिबिलिटी को कंसिडर करके बना है, या आप उन लोगों में से हो जिन्हें लगता है कि हमारा डिवोर्स होना इम्पॉसिबल है? क्योंकि इम्पॉसिबल एक चीज जरूर है, वक्त में पीछे जाकर इसी सोच को बदल कर एक नया प्लान बनाना। ऐसी कई बातें हैं जिनकी वजह से हमारा फाइनेंशियल फ्यूचर रिस्क पर है। सिर्फ इन्वेस्टिंग का ज्ञान होने से हम ये इंश्योर नहीं कर सकते कि हम वेल्थ बना लेंगे। आज मैं तीन लोगों से बात करने निकला हूँ। पहले जा रहा हूँ मुंबई, Neil Borate से मिलने। He is deputy editor at Livemint.
Mumbai में बारिश ना हो इस मौसम में, ऐसा कैसे हो सकता है?
So it's it's not that easy as it sounds, क्योंकि Mint is a leading newspaper and we are here to see the personal finance head at Mint. तो एक एंट्री पास बनता है, फिर एक गेट पास बनता है जिसमें जितने भी इक्विपमेंट हम कैरी कर रहे हैं उस सबका डिटेल देना पड़ता है, विच इज़ अ लॉट, क्योंकि तीन कैमरा, बहुत सारी बैटरीज, चार ट्राईपॉड, दो लाइट, ये सबका पूरा हिसाब दिया है। And we are here early क्योंकि नील अभी तक आई नहीं है office. In the meantime we are checking out the HT Hindustan Times office and काफ़ी बड़ा एंड ब्यूटीफुल ऑफिस है।
अब क्योंकि वो पर्सनल फाइनेंस की फील्ड में टॉप जर्नलिस्ट हैं, तो नेचुरली उनके पास बहुत सारे इंडियंस की फाइनेंस स्टोरी है। रियलिटी में लोग कहाँ जाकर फंसते हैं, रिटायर हो भी जाते हैं तो खुश क्यों नहीं रह पाते, ये सब जानेंगे नील के प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस से। उसके बाद मैं जा रहा हूँ बैंगलोर Ajinkya Kulkarni एंड Anshul Gupta से मिलने। They are co founders of Wint Wealth, which is a Zerodha backed startup. ये फिक्स्ड इनकम कैटेगरीज में रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए रिलेटिवली सेफर प्रोडक्ट्स लाना चाहते हैं, फॉर एग्जाम्पल बॉन्ड्स। एंड इनके प्लेटफॉर्म पर थोड़े मैच्योर इन्वेस्टर्स आते हैं जो इक्विटी की चकाचौंध से दूर 9-10% रिटर्न से भी खुश हैं।
डिसएग्रीमेंट का कॉन्सेप्ट ही नहीं है, मतलब हम डिसएग्रीमेंट को डिसरिस्पेक्ट ही मानते हैं।
तो इनके यूजर्स के बिहेवियर एंड एक्सपीरियंसेस से समझेंगे कि आखिरकार एक इन्वेस्टर मैच्योर कैसे बनता है, क्यों हमारी Retirement Planning अक्सर गलत हो जाती है एंड कैसे मार्केट क्रैश का इंपॉर्टेंस होता है हमारी वेल्थ बनाने में। ये एपिसोड ना अपने parents को जरूर फॉरवर्ड करना, trust me. So welcome back to the episode 3 of Jagruk Talks season 2, powered by Cred. Let's listen to it now.
Hi Neil.
Hi Mandeep.
So I आज मैं बात करना चाहता हूँ Retirement Planning पे। वो वाला Retirement Planning नहीं जिस पे हम, हम और बहुत सारे यूट्यूबर्स कंटेंट बना चुके हैं। मैं थोड़ा आपसे अलग पर्सपेक्टिव लेना चाहता हूँ because as a journalist you must have come across a lot of stories जो रिटायरमेंट को या तो सिंप्लीफाई करती हैं या फिर आपके बिलीफ थोड़ा सा शेक कर सकती हैं कि हम इतने सालों से सोचते आ रहे थे कि ऐसा होता है, but some very real stories might have you know convinced you otherwise. How do you perceive retirement planning? What is retirement planning according to you?
तो मैं थोड़ा पर्सनल बताता हूँ। मुझे नाना जी की याद आती है। तो वो जब रिटायर हुए तो उनका बड़ा अच्छा सा दिन सेट था। वो सुबह उठ के मतलब ब्रेकफास्ट उनके मन से बनता था, फिर वॉक पे जाते थे, दोपहर को क्लब में जाके ब्रिज खेलते थे और मतलब उनको कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई रिटायरमेंट में financially. You know, my hope is to live like him, to live happy and comfortably.
आपके नाना जी ने अपना रिटायरमेंट कैसे इंश्योर किया? Happiness was a main factor.
Oh absolutely.
Do you think आपने इतनी स्टोरीज लिखी हैं कि लोग क्या सोचते हैं रिटायरमेंट के बारे में? मतलब मैंने, मैंने पर्सनली कुछ ऐसे लोग देखे हैं कि हमारा भी हो जाए, हमारे बच्चों का भी हो जाए, बच्चे के बच्चों का भी हो जाए, इतना छोड़ के जाएंगे।
हाँ, तो दो टाइप के लोग मुझे मिलते हैं। एक जो यंग लोग होते हैं वो तो सोचते ही नहीं है, मतलब पाँच साल का सोचते हैं, उसके बियॉन्ड मन में आता ही नहीं है। और एक हमने रिसेंटली स्टोरी की थी कि एक परिवार था, उसमें एक यंग यंग बंदा था जो एजुकेशन उसका अभी चल रहा है, फिर उसके डैड थे जो काफ़ी करियर में एडवांस्ड है, और उसकी नाना जी, उसकी दादी थी। एंड we looked कि सबका कितना इक्विटी एलोकेशन है, एंड यूड बी सरप्राइज कि सबसे ज़्यादा इक्विटी एलोकेशन दादी का था।
<laughs> ओके,
तो तो ये क्यों हुआ? तो बेसिकली um, उनके पर्सपेक्टिव से उनके जो भी फाइनेंशियल गोल्स थे वो मीट हो चुके थे, उनके एक्सपेंसेस बहुत ही कम थे और उनको अपने फ्यूचर जनरेशन्स के लिए पैसे, कुछ इनहेरिटेंस छोड़ना था। तो ये मतलब it's a great sentiment, and जो लोग ऐसा सोचते हैं मतलब उनके फैमिली के लिए तो और उनके लिए भी बढ़िया है।
one thing to learn from this is उन्होंने ये रियलाइज़ किया कि भाई मेरी जो नीड्स है या इवन मेरी जो वांट्स हैं वो या तो कम हो चुकी हैं नेचुरली, या फिर वो रियलाइजेशन उनको आया कि अब नीड्स और वांट्स कम हो सकती हैं। Because I have seen exactly opposite people in in their old age, and I ऐसा नहीं है कि वो गलत कर रहे हैं, they they earn the money, they deserve to spend the money, but मुझे ऐसा फील होता है कि आपकी needs as a human being एक लिमिट तक आप ले जा सकते हो,
उस पॉइंट पे आप हैप्पी हो, ऐसा नहीं है कि आपको कुछ मन मार के कुछ करना पड़ रहा है। But the point when you realise कि बस मेरा हो गया है, मैं पेट भर चुका हूँ, that's when you start making surplus. और तभी वो I think possible है जो उनकी दादी ने किया कि रियलाइज़ किया कि मेरे लिए इनफ है, अब जो है मेरे बाद किसी के काम आएगा। तो I think वो बहुत इंपॉर्टेंट है एंड वो तभी होता है जब आप अपनी नीड्स पे थोड़ा
कंट्रोल करते हो, बिल्कुल।
कंट्रोल कंट्रोल अब देखो जैसे मैंने कंट्रोल बोला, आपने कंट्रोल बोला, अब वो आउट ऑफ पर्सपेक्टिव ले जाया जाएगा। कंट्रोल से ये मतलब नहीं है कि हमारा मन तो है बट हम नहीं कर रहे हैं, हमारे पास पैसा भी है तब भी हम नहीं कर रहे हैं। Realising what you actually want in life. अब जैसे किसी को गाड़ियाँ पसंद है तो वो हाईएस्ट लैम्बोर्गिनी तक चला जाएगा, लैम्बोर्गिनी, और उसकी सेल्स भी काफ़ी हुई है इस बार, बट उसके बाद भी वो बोले कि नहीं मुझे तो और कुछ करना है, तो I would say कि यार you have a lot, you have a good hobby, it's related to cars, why don't you go something and do in the field of cars?
हाँ। हाँ। Correct,
But only consuming cars as a product and car after car after car will, उसके लिए फिर either you have to ensure कि you make an infinite amount of money या फिर you are a millionaire और a billionaire, but now we are talking about middle class people. तो उस चक्कर में if you you know relate this to finance, यहाँ पे हम मुझे लगता है काफ़ी गलतियाँ करते हैं।
correct, मार खाते हैं, बिल्कुल।
So according to you what has changed in retirement planning? अगर हम पिछले 10-15 साल की Retirement Planning को देखें और आज की Retirement Planning को देखें जो लोग कर रहे हैं, क्या एक मेजर शिफ्ट है जो आपने नोटिस किया?
दो तीन शिफ्ट्स है एक्चुअली। एक तो जो ओल्डर जनरेशन के लोग हैं, उनके पास या तो सरकारी जॉब होता था या प्राइवेट सेक्टर, लेकिन पेंशन एक फिक्स पेंशन मिलने वाला जॉब होता था, तो उनको वो वरी थी नहीं इतनी। और जो इन्वेस्ट करते थे वो या रियल एस्टेट में करते थे या गोल्ड में करते थे। And for many people that worked out at that time. But अभी जैसे रियल एस्टेट मार्केट पिछले दस साल में स्टैगनेंट रहा है, और अभी पेंशन्स सरकार में भी डिफाइंड नहीं मिलता कि फिक्स आपको इतना मिलेगा, वो भी एनपीएस में चला गया आफ्टर 2004 जो लोग ज्वाइन हुए हैं। तो अभी going through a set of different assets, मतलब इक्विटी भी हो डेट भी हो, uh, यही मतलब is the best way of meeting your goals. आप वो पुराने रियल एस्टेट या गोल्ड में बस डाल के नहीं हो सकता काम।
So what what you mean to say is कि पहले के टाइम पे आपको इतना दिमाग लगा के अपना Retirement Plan नहीं करना पड़ता है, कुछ हद तक आपकी सरकार हेल्प कर देती है कि एक there was a certain scheme, आपको पता था मुझे इतना ये नंबर मिलेगा और सारी चीज़ें आप फिर भी फोर्स ही कर पाते थे।
हाँ, करेक्ट,
बट इन टुडेज़ वर्ल्ड वो नहीं है। At the same time competition इतना ज़्यादा है and even if you are in a private job making twelve lakhs per annum, eighteen lakhs per annum,
अगर आपने अपनी रिटायरमेंट का ध्यान नहीं रखा तो अब कोई और भी नहीं रख रहा है।
बिल्कुल, that's absolutely right.
Is that right?
और अब फैमिलीज भी नहीं रही, मतलब पहले ज़माने में बच्चे सपोर्ट करते थे, अभी आप हमारे ही parents की जनरेशन का अगर देखें तो काफ़ी बच्चे इधर अब्रॉड है या किसी और सिटी में है, वो सपोर्ट नहीं कर रहे। तो हमारे जनरेशन में तो और ही अनलाइकली है कि फैमिली सपोर्ट करेगी।
राइट. सो खुद का खुद को देखना है।
खुद का खुद।
<laughs> टॉकिंग अबाउट एनपीएस या एनी अदर रिटायरमेंट स्कीम, सबसे बड़ा रिस्क क्या है जो हो सकता है हमारे भी कंट्रोल में ना हो? What do you think could that could be?
So अगर आप यूएस का देखें तो उनका एक फोर ओ वन के नाम का सिस्टम है जो एनपीएस के काफ़ी सिमिलर है। वहाँ पे भी थोड़ा पैसा इक्विटी में इन्वेस्ट होता है, और जब एक मार्केट क्रैश होता है तब वहाँ का जो वैल्यू है वो बहुत ही कम हो जाता है। 2008 में ऐसा ही कुछ हुआ, एंड अभी इंडिया में 2004 से एनपीएस स्टार्ट हुआ है for government and private also. तो uh, हो सकता है कि जब लोग रिटायर हो 2020 या 2025 तब कोई बड़ा क्रैश आए और उनकी सेविंग्स वाइप आउट हो जाए काफ़ी हद तक।
Why do you think NPS में ही सबसे ज़्यादा ये वाला रिस्क क्यों है?
एक्चुअली एनपीएस में ही है ऐसा नहीं है, काफ़ी लोग म्यूचुअल फंड्स से अपना रिटायरमेंट सिक्योर करते हैं, वहाँ पे भी है। काफ़ी लोग स्टॉक्स में डाल के रिटायर होते हैं उस पैसों पे, वो भी वहाँ पे भी और ज़्यादा रिस्क है। इनफैक्ट एनपीएस में वो बैलेंस पोर्टफोलियो रहता है because NPS में मैक्सिमम इक्विटी 75% तक ही आप रख सकते हो। लेकिन एनपीएस एक प्योर रिटायरमेंट व्हीकल की तरह देखी जाती है, इसलिए मैंने एनपीएस का पहला मेंशन किया।
Okay okay but I think एक अच्छी बात एनपीएस में ये भी है कि आपका जो 75% इक्विटी है that reduces with your age, if I am not wrong. कि वो थोड़ा थोड़ा
लेकिन वो हाँ, लेकिन वो रूल उन्होंने जस्ट इसी साल हटाया है।
हटा दिया,
हाँ, जो एक्टिव प्लान्स है उसमें आप बिल्कुल रिटायरमेंट होने तक, मतलब 60, 65, 70 इयर्स, 75 इयर्स तक रख सकते हो 75% वाला एलोकेशन जो है।
ओके,
और इनका एक ऑटो चॉइस वाला होता है जो एज के हिसाब से इक्विटी चेंज करते रहता है, और जैसे आप you become older it reduces the equity allocation.
हाँ जी, Okay. But जिन्होंने एक्टिव में, लेट से मैंने एक्टिव में 75% इक्विटी एलोकेट कर दिया, but even you will agree NPS इतना इजी प्रोसेस नहीं है। मतलब एन, वो जो पोर्टल है, एनएसडीएल है या एनएसडीएल है, उस पर जाके या फिर किसी बैंक के थ्रू आपको करवाना पड़ता है।
NSDL है,
तो it's not a very intuitive application like any other broker और अ म्यूचुअल फंड ऐप, जिसमें आपने अभी तुरंत लॉगिन किया, वो स्लाइडर से आप <laughs> खेल के अपना एलोकेशन चेंज कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल,
तो इसमें
Being a 25 year old, being a 30 year old, उसने अगर कर दिया 75% एलोकेशन और वो भूल गया विद एज कि उसने वो इक्विटी एलोकेशन 75% पे रखा हुआ है, तो don't you think that's risky? क्योंकि उसको अगर हमने लास्ट पाँच साल में डीमैट अकाउंट्स का पार्टिसिपेशन ज़्यादा देखा है, म्यूचुअल फंड में पार्टिसिपेशन ज़्यादा देखा है, that's primarily because it has become very easy to open a demat account and to start investing, not because people are suddenly you know waking up and people are realizing कि हमें Retirement Planning करनी है।
हाँ हाँ
तो कीपिंग that in mind, मैं या कोई भी मेरी जगह होगा, अगर उसने आज 75% एलोकेट कर दिया है तो वो कल जब times are you know maybe worse, वो उसको कैसे एडजस्ट करेगा? या तो भूल चुका होगा, या फिर उसको ये पेन आएगा कि मैं जाऊँ बैंक में या फिर मैं कुछ एप्लीकेशन करूँ, या फिर उसका I think window भी मिलता है आपको, आ, साल में कितनी बार आप कर सकते हैं।
हाँ, दो बार कर सकते हो आप। तो ऑनलाइन तो वो हो ही जाता है, लेकिन हाँ वो वेबसाइट नेविगेट करना ईजी काम नहीं है। अ, वो इशू डेफिनेटली है, लेकिन उससे भी एक और बड़ा ज़्यादा इशू है कि एनपीएस तो है, लेकिन मेजॉरिटी लोग अब आज इनको इंश्योरेंस पॉलिसीज़ बेचे जाते हैं कि भाई साहब आप हर साल you know एक लाख लगाओ और दस साल बाद आपको बीस लाख मिलेंगे, या दस साल बाद आपको हर साल एक पेंशन मिलेगी जो भी दस हज़ार बीस हज़ार।
राइट,
प्रॉब्लम है कि लोगों को ऐसे जब प्लान्स बेचे जाते हैं तब वो कैलकुलेट नहीं कर पाते कि एक्चुअली उस पर रिटर्न क्या मिल रहा है। और और यूजुअली जो रिटर्न होता है वो थ्री फोर फाइव परसेंट होता है, इन्फ्लेशन को भी बीट नहीं कर पाता।
एग्जैक्टली।
और उसमें कम एजेंट के कमीशन, इंश्योरेंस के एक्सपेंसेस सब कुछ लोडेड हो जाते हैं।
So yeah even I have talked about this, मैंने इस पे इस पे तो मैंने <laughs> एक पूरा डेडिकेटेड वीडियो भी करा है, and this is a very big issue. And आप मानोगे नहीं, I have talked to someone, she the person shared her story with me कि कैसे एक एसबीआई के बैंकर ने, uh, नाम ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सब सब बैंक्स करते हैं तो कोई ऐसा है नहीं, तो अब बैंक्स नहीं करते, बैंकर्स करते हैं, तो that's even more important to mention. वहाँ पर they go to you know say कि मेरा एफडी कर दो, मेरे पास सेविंग्स है दो चार लाख का, एंड यंगस्टर्स को भी दिस दिस से कि एफडी क्यों करवानी है, ये वाला मैंने ये वाला स्कीम निकाला है बैंक ने, इस पर आठ परसेंट गारंटीड रिटर्न्स हैं, आप बस साइन कर दो। आठ percent guaranteed returns, it's very shocking to see कि कुछ कंपनीज आठ परसेंट कैलकुलेट करके दिखा भी देती हैं। आठ परसेंट ऑफ what? आठ percent of your sum assured, not your own money जो आप इन्वेस्ट कर रहे हो।
करेक्ट करेक्ट।
तो उसका हमें क्या मतलब, कभी कभी I get so frustrated कि इस आठ परसेंट का मैं क्या करूँगा, मैंने जो लगाया उस पर आप आठ परसेंट दो तो मैं सोच लूँ, मैं तो अभी दे दूँ, आठ परसेंट is good guaranteed. <laughs> And tax free.
हाँ।
So the banker told her कि आप करवा लो आठ परसेंट का, एंड she said okay, आठ परसेंट है, एफडी में क्यों रखूँ?
हाँ।
And they then go ahead and lie कि आप पैसा निकाल भी सकते हो जब आपका मन करे तब।
बिल्कुल।
अब जब उन्होंने कर लिया वो इन्वेस्टमेंट, डेढ़ डेढ़ या दो लाख का प्रीमियम था, बाद में उनको पता चलता है कि ये वन टाइम नहीं है, ये तो एनुअल है, आपको नेक्स्ट ईयर भी पे करना है। तब कस्टमर का दिमाग चलता है कि मुझे बताया कुछ और गया था, मैं निकाल मैं निकालने गया तो मुझे बैंक ने निकालने से भी मना कर दिया।
हाँ।
उसके बाद जब वो और इन्वेस्टिगेट करते हैं, किसी से बात करते हैं, या that's that's the best time they think कि अब मैं कोई यूट्यूब वीडियो पे या अब मैं कहीं आर्टिकल में पढ़ता हूँ या पढ़ती हूँ कि ये प्लान क्या है जो मैंने खरीद लिया है।
हम्म। बिल्कुल।
And it's really sad to say, but लोग सबसे ज़्यादा वीडियोस तभी देखते हैं जब उनके साथ कुछ गलत हो चुका होता है।
हाँ।
उसके बाद दे फाइंड आउट कि this is an this is actually an insurance policy, but वो एफडी बोल के बेचा गया है।
बिल्कुल।
Then they fight with the bank manager, they fight with the insurance company, but वहाँ पे एक लेवल्स होते हैं and this is very unfortunate. एक होता है लोअर लेवल जहाँ पे काउंटर पे बैंकर से आपने बात कर ली, या कंपनी में भी गए तो एक टोल फ्री नंबर है वहाँ पे आपने बात कर ली।
हम्म।
ये लेयर को ब्रेक करना बहुत मुश्किल है। ये लेयर आपको रोक के रखेंगे, आपकी कंप्लेन आगे तक नहीं जाने देते।
और वो इंश्योर करते हैं कि बस ओरली बताएंगे ये सारी चीज़ें, राइटिंग पे कुछ नहीं मिलता।
एग्जैक्टली। तो वो लेयर पे आप कंप्लेन करने जाओगे ना, इस खिड़की पे बात बात कर ली, उस काउंटर पे बात कर ली, वो आपको वहीं से भेज देंगे and they have very strong points to convince you कि आप ही गलत हो।
हाँ। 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 हाँ।
फिफ्टीन डे का फ्री लुक पीरियड आपको दिया गया था, आप तब आते आपको पूरा पैसा रिटर्न हो जाता, फिफ्टीन डेज के बाद आ रहे हो अब नहीं मिलेगा।
हाँ।
They don't consider the fact कि अगर आपने झूठ बोल के बेचा है तो भी आपको पैसा वापस करना पड़ेगा, बट वो ऐसा बोल के आपको भगा देते हैं। Now the biggest problem is कि how do you get your money back. उसमें उसमें बहुत बहुत लोग फंसे हुए हैं। एंड जिसने मुझे ये स्टोरी शेयर करी थी, her name is Shovona. She said जब मैं इंश्योरेंस ऑफिस गई तो वहाँ पे एक रजिस्टर होता है एंट्री uh, करने वालों के लिए, वहाँ पे जब वो पर्पज़ ऑफ विजिट उन्होंने लिखा तो देखा मेरे ऊपर जितने भी बीस पच्चीस लोग आए हुए हैं सबका सेम पर्पज़ था, refund of policy, complain of insurance.
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
कोई और इंसान इंश्योरेंस ऑफिस जा ही नहीं रहा है, सिर्फ अपना पैसा वापस मांगने जा रहे हैं या कंप्लेन करने जा रहे हैं। So it is that ugly and I really hope IRDA इसमें कुछ करे, बट
बस मैं एक और चीज़ ऐड करूँगा इसमें। राजस्थान में अ, एक फेमस ऐसा केस हुआ था कि बहुत सारे किसानों को जो एफडीज़ कर, करने आए थे उनको इंश्योरेंस पॉलिसीज़ बेचे गए, और नेक्स्ट ईयर जब वो अपना इंटरेस्ट कलेक्ट करने आए तब उनको बोला गया कि भाई आप इस साल का प्रीमियम आप भरो, और नहीं भरा तो जो प्रीमियम आपने भरा है लास्ट ईयर वो भी चला जाएगा।
राइट वो भी चला जाएगा। I have seen multiple stories like that YouTube पे, एट्टी एट्टी ईयर ओल्ड्स के थ्री करोड़ का रिटायरमेंट कॉर्पस, फोर करोड़ का रिटायरमेंट कॉर्पस का पॉलिसी करवा दिया। And this is very मतलब इमोरल I would say. अगर आप बैंकर हो, आपके पास अगर मेरे जैसा कोई बंदा आता है, ठीक है आपने एक बार अपना टारगेट पूरा करने के लिए मुझे कर दिया, मेरा एक लाख रुपए आपने प्रीमियम में डलवा दिया एंड you you know कि मैं कुछ ना कुछ हाथ पैर मार के सर्वाइव कर लूँगा, बट कोई 55 year old, 60 year old person जाता है अपना कॉर्पस लेके, उसका पैसा आप लॉक इन पीरियड में कैसे डलवा सकते हो?
बिल्कुल,
How, how does that, मतलब why, how are you even sleeping at night? I, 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 I ask this question, but, uh, very unfortunate.
बहुत ही बुरी चीज़ है।
So the biggest risk, we were, we were talking about the biggest risk of retirement plan, and that is, to sum it up, अगर आपका रिटायरमेंट कॉर्पस मार्केट लिंक्ड है, फिर चाहे वो एनपीएस हो, फिर चाहे वो म्यूचुअल फंड हो, स्टॉक्स हो, कुछ भी हो, तो you have to ensure कि during the last seven to seven to ten years धीरे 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 आपका एलोकेशन, इक्विटी का एलोकेशन कम होके डेट की तरफ आना चाहिए।
हाँ, करेक्ट,
नहीं तो जिस दिन आप रिटायर हो रहे हो उसी दिन अगर कोविड जैसा 40% 50% क्रैश आ गया तो आपका हंड्रेड रुपीज़ जो आपका रिटायरमेंट गोल था वो फिफ्टी रुपीज़ रह जाएगा।
correct.
So that is the biggest risk you would say.
That is probably the second biggest risk. The biggest risk is ये, ये जो हमने अभी इंश्योरेंस की बात की ना, कि अगर किसी ने आपको ऐसे पॉलिसीज बेचे और उस, वो अपने आपके सेविंग्स खा गए तो हाँ, तो अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो बिल्कुल एक सेबी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइज़र के पास जाइए, उनसे एडवाइस ले लीजिए।
तो आपका है
ऐसे मतलब बैंक एम्प्लॉयज़ का आ, कहना मान के ब्लाइंडली ट्रस्ट करके मत अपना पैसा इन्वेस्ट करिए। और मार्केट में रिस्क लेना ज़रूरी है क्योंकि वही आपके सेविंग्स बिल्ड करेगा, आपकी कॉर्पस बिल्ड करेगा, लेकिन वो सोच समझ के लेना चाहिए।
सोच समझ के, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। I would say one advice I would give to anyone who is watching this, सबको ये फील करवाया जाता है कि ये जो पेपर पे लिखा है, ये जो इन्वेस्टमेंट स्कीम है, ये आपके समझ में नहीं आएगी, ये सिर्फ मेरे समझ में आ सकती है। And that's when people take wrong decisions. उनको लगता है कि even if we try to read it हमें समझ नहीं आएगा, जबकि ऐसा मेरे ओपिनियन में है नहीं। It is very simple basic math, और अगर फिर भी समझ नहीं आता है तो आज बहुत सारा फ्री रिसोर्सेज अवेलेबल है, आपके आर्टिकल्स हैं, हमारे वीडियोस हैं, सब कुछ है।
बिल्कुल,
एंड फिर भी नहीं आता है तो एक सेबी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइज़र है।
बिल्कुल,
बट कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि वो जो टेबल के उस तरफ बैठ के वो बोल रहा है सिर्फ उसको ही समझ आ सकता है, हमें नहीं आ सकता, क्योंकि तभी आप वल्नरेबल हो और तभी वो फ़ायदा उठाते हैं।
हाँ,
सो नील, आपके ओपिनियन में Retirement Planning का करंट स्टेट क्या है इंडिया में? मतलब कितनी अवेयरनेस है, या आप स्टोरीज कवर करते हो तो do you think लोग प्रॉपर Retirement Planning फॉलो करते हैं?
बहुत ही कम अवेयरनेस है, स्पेशली यंग लोगों में।
हम्म।
पाँच साल के बाद क्या होगा ये तो दिमाग में आता ही नहीं है।
हम्म।
बेसिकली अगर हम डेटा देखें, और ये आरबीआई का डेटा है, हाउस होल्ड फाइनेंस रिपोर्ट 2017 का, कि लोग, फैमिलीज जो है वो किस सोर्स पे डिपेंड करते हैं अपने रिटायरमेंट के लिए। सबसे इम्पॉर्टेंट सोर्स, मतलब मोर देन 55% फैमिलीज हम कह सकते हैं चिल्ड्रन पे डिपेंड करते हैं।
ओके,
अम, फिर नेक्स्ट जो होता है वो ओन बिजनेस पे, जो जिन्होंने खुद के, हाँ हाँ।
जिनका खुद का बिजनेस है वो उससे कर रहे हैं।
फिर उसके बाद बैंक डिपॉजिट्स, ये कुछ बीस तीस परसेंट के बीच में है। अम, और उसके बाद don't know, उनको पता ही नहीं है कि कैसे मतलब वो रिटायरमेंट फंड करें।
नहीं, I think clear data नहीं मिल पाया होगा, बट ये काफ़ी शॉकिंग है। एक तो पहला जो चिल्ड्रन है, जो हमने बात करी भी है कि people depend on their children a lot, और कई बार अनसर्टेनिटीज़ होती हैं। मतलब सिर्फ एक ये फैक्टर नहीं है कि आपके बच्चे आपको सपोर्ट नहीं करेंगे, बहुत सारे ऐसे सैड फैक्टर्स हैं जो मैं बोल बोलूँगा भी तो मूड ही सैड हो जाएगा। But some things you know don't always go as you plan.
Correct,
तो ये चिल्ड्रन पे जो डिपेंडेंसी है, मुझे लगता है अगर सबसे ज़्यादा परसेंटेज इनका है तो ये this needs to reach a lot of a lot of people, right.
correct,
और उसके बाद जो सबसे सैड चीज़ जो मैं देख पा रहा हूँ वो है provident fund, government pension, gold and wealth. मतलब less than ten percent of people are living on provident fund, less than ten percent of people are living on gold government pension, and just about eight percent of people are living off wealth. अब यही वो चीज़ है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं कि आपने इक्विटी में कितना डाला, डेट में कितना डाला, ये सब करने के बाद भी ये पूरे इंडिया के सिर्फ पाँच परसेंट या आठ परसेंट लोगों के ही काम आ रहा है।
Correct.
That is really sad to see.
Of course ये थोड़ी पुरानी बात है, मतलब जो लोग टू थाउजेंड सेवनटीन में शायद इतना अवेयरनेस नहीं था, वो थोड़ा चेंज हुआ होगा, लेकिन हाँ बिल्कुल
थो, थोड़ा ही चेंज हुआ होगा क्योंकि अभी जितना भी पार्टिसिपेशन आया है, आ, ऐसा नहीं बोल सकते सारा पार्टिसिपेशन रिटायर्ड लोगों का आया है। तो अभी जो कुछ लोग कर रहे हैं that will you know change the data when they retire.
Correct,
तो अभी मुझे लगता है ये, मुझे ऐसा लगता है कि when we see the next report ज़्यादा शॉकिंग नहीं मिलेगा data, and there will still be less than ten percent of the retired people जिन्होंने सक्सेसफुली अपना Retirement Plan अचीव किया है। बाकी लोग बच्चों की इनकम पे, बिजनेस है तो that's very good, उसको कंसिडर करना चाहिए, बट बच्चों की इनकम, बैंक डिपॉजिट्स या प्रोविडेंट फंड, गवर्नमेंट पेंशन पे जी रहे हैं, which is not the ideal retirement या that retirement that will make you happy. ये बहुत शॉकिंग है।
बिल्कुल।
उसके बाद जो सबसे सैड चीज़ जो मैं देख पा रहा हूँ वो है provident fund, government pension, gold and wealth. मतलब less than ten percent of people are living on provident fund, less than ten percent of people are living on gold government pension, and just about eight percent of people are living off wealth.
अब यही वो चीज़ है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं कि आपने इक्विटी में कितना डाला, डेट में कितना डाला, ये सब करने के बाद भी ये पूरे इंडिया के सिर्फ पाँच परसेंट या आठ परसेंट लोगों के ही काम आ रहा है।
Correct.
That is really sad to see.
Of course ये थोड़ी पुरानी बात है, मतलब जो लोग टू थाउजेंड सेवनटीन में शायद इतना अवेयरनेस नहीं था, वो थोड़ा चेंज हुआ होगा, लेकिन हाँ बिल्कुल
थो, थोड़ा ही चेंज हुआ होगा क्योंकि अभी जितना भी पार्टिसिपेशन आया है, आ, ऐसा नहीं बोल सकते सारा पार्टिसिपेशन रिटायर्ड लोगों का आया है। तो अभी जो कुछ लोग कर रहे हैं that will you know change the data when they retire.
Correct,
तो अभी मुझे लगता है ये, मुझे ऐसा लगता है कि when we see the next report ज़्यादा शॉकिंग नहीं मिलेगा data and there will still be less than ten percent of the retired people जिन्होंने सक्सेसफुली अपना Retirement Plan अचीव किया है। बाकी लोग बच्चों की इनकम पे, बिजनेस है तो that's very good, उसको कंसिडर करना चाहिए, बट बच्चों की इनकम बैंक डिपॉजिट्स या प्रोविडेंट फंड, गवर्नमेंट पेंशन पे जी रहे हैं, which is not the ideal retirement या that retirement that will make you happy. ये बहुत शॉकिंग है।
बिल्कुल।
सो हैविंग डिस्कस्ड कि क्या चेंज हुआ है एंड क्या रिस्क है, how do you approach retirement planning? मतलब आपका क्या मेथडोलॉजी है, क्या चीज़ें करनी ज़रूरी हैं before you even start planning your retirement?
एक तो फिगर आउट करना कि आप कितना सेव कर सकते हो, आपके करंट इनकम में आप कितना सेट असाइड कर सकते हो, एंड फिर वो डिसिप्लिन रखना कि हर साल मैं करूँगा ही करूँगा और उसमें से विड्रॉ नहीं करूँगा। और इसमें एक्चुअली एनपीएस का बहुत uh, एक अच्छा कैरेक्टरिस्टिक है कि उसमें से आप विड्रॉ नहीं कर सकते हो। एक बार आपने डाल लिया पैसा तो रिटायरमेंट एज तक uh, आप 25% से ज़्यादा विड्रॉ नहीं कर सकते हो। जो लोग स्टॉक्स में डालते हैं, जब मार्केट गिरता है तो you know कभी कभी विड्रॉ करते हैं, या फिर बहुत बढ़ता है तब कोई बोलता है कि अभी आप निकालो तो तब विड्रॉ करते हैं, तो डिसिप्लिन वो कहीं पे हिल जाता है।
Right,
और ऐसे प्रोडक्ट में अगर आपने इन्वेस्ट किया तो वो डिसिप्लिन मेंटेन रह सकता है।
true. But don't you think even before deciding NPS या before deciding how much to invest, सबको अपने मन में, uh, सब everyone has a unique personality, a unique set of needs, सबको सोचना चाहिए कि मुझे फ्यूचर में क्या चाहिए होगा या मेरी फैमिली किस टाइप की है, so that I plan accordingly and then वो ज़्यादा सक्सेसफुल होगा।
हंड्रेड परसेंट। तो अभी अ, हमारे जनरेशन में काफ़ी डिवोर्सेस होते हैं, काफ़ी फैमिलीज रहते नहीं है फॉर लाइफ। एंड जैसे हमने हमने पहले डिस्कस किया था कि children are often outside the country या फिर किसी और सिटी में होते हैं, वो सपोर्ट नहीं कर पाते, तो खुद का uh, खुद की केयर लेना is super important.
So this is not to say कि आपका बच्चा आपको धोखा दे देगा। <laughs> This is just to tell you कि uh, Whatever can happen will happen, Murphy's law, कि आपको हर एंगल से सोचना चाहिए, क्योंकि what if कोई हेल्थ इमरजेंसी आ जाए, What if you, मतलब भगवान ना करे बट कोई मेजर एक्सीडेंट हो जाए, what if Covid का क्रैश रिकवर होने के बजाय और गिरता रहे और जापान जैसा सिचुएशन हो जाए।
हाँ बिल्कुल।
तो बहुत सारे what ifs हैं जिसका काफ़ी what ifs का हम you know take care कर सकते हैं कि अच्छा इन्वेस्ट अकॉर्डिंगली, इन्वेस्ट या डाइवर्सिफाई कर लेते हैं, ऐसा रिस्क है तो, या अ, कोई फैमिली में डिस्प्यूट है, अ, वो डिस्प्यूट आप जल्दी से जल्दी सॉल्व कर सकते हो, कोई लैंड डिस्प्यूट है।
एंड इनफैक्ट ये जो दो रिटायरमेंट प्रोडक्ट्स हैं, मतलब एनपीएस है और पीपीएफ पब्लिक प्रोविडेंट फंड है, उसमें एक लीगल प्रोविजन है कि कोई कोर्ट उसको अटैच नहीं कर सकता। तो अगर आपकी कल मैरिटल डिस्प्यूट हुई या फिर कोई और लीगल केस हुई, तो ये दो प्रोडक्ट्स है कुछ अमाउंट तक आपका पैसा सेफ ही रखेंगे।
Right. So have you ever come across a story जहाँ पे इवन द बेस्ट स्ट्रैटेजी या best of the retirement plans failed क्योंकि they failed to take care of some contingencies?
तो जैसे हमने इंश्योरेंस पॉलिसीज़ की बात की थी, और ऐसे कुछ प्रोडक्ट्स हैं जैसे कुछ हाई इंटरेस्ट वाले बॉन्ड्स होते हैं जो बैंक्स के द्वारा बेचे जाते हैं और उसके रिस्क बताए नहीं जाते।
Okay.
तो जब येस बैंक के एटी वन बॉन्ड्स उनका नाम है, वो बेचे गए बहुत, और जब येस बैंक का डिफ़ॉल्ट हुआ तब जिन लोगों ने वो बॉन्ड्स खरीदे थे उनके सारे पैसे चले गए, और उस उनमें से कुछ ऐसे मतलब रिटायर्ड लोग भी थे जो वो पैसों पे काउंट कर रहे थे कि अपना रिटायरमेंट उससे फंड हो जाएगा। उनका आज बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। उनसे हमने बात की थी लेकिन उस पर कोई सोल्यूशन नहीं आया। They put too many of their eggs in one basket. थोड़ा बहुत तो उनका और भी है, और वो थोड़ा ज़्यादा रिटर्न वाली चीज़ से टेम्प्ट हो गए कि अगर यहाँ पे सात के बजाय दस टका मिल रहा है तो इसी में डालते हैं, not thinking कि जब आपको ज़्यादा रिटर्न ऑफर किया जाता है तब रिस्क भी ज़्यादा होती है।
Right. ये मैंने भी एक्चुअली देखा है, जितने भी मतलब फ्रेंड्स के जो parents हैं वो कभी-कभी मुझसे पूछते हैं कि मेरे पास पड़े हैं यार, मेरे पास दस लाख पड़े हैं, मैं इस बॉन्ड में डाल दूँ क्या, या मेरे पास तीस लाख पड़े हैं, मैं इस बॉन्ड में डाल दूँ क्या। तो मुझे बहुत स्केरी लगता है, मतलब मैं, मेरे पास भी तीस लाख होंगे तो मैं नहीं डालूंगा उस बॉन्ड में। तो अगर वो बॉन्ड, मतलब ये मैंने एक्चुअली वीडियो में भी बोला है कि आप अगर हंड्रेड रुपीज़ का शेयर ख़रीदते हो और कंपनी डिसेंट है तो वो ज़ीरो तो नहीं करेगा, थोड़ा क्रैश हो सकता है, फिफ्टी आ सकता है, पर you will still get half of your money back if you decide to sell and if it's a good share.
अगर आपने हंड्रेड रुपीज़ का बॉन्ड लिया है और उसने डिफ़ॉल्ट कर दिया है तो आपका हंड्रेड रुपीज़ गया, तो your money becomes entirely zero. So in some ways debt में इक्विटी से ज़्यादा भी रिस्क है एंड उसको समझना चाहिए।
इनफैक्ट ऐसे बहुत केसेस हुए हैं। सो जैसे D H F L company में डिफ़ॉल्ट हुआ, वहाँ पे भी लोगों को उसका बड़ा प्रॉब्लम हुआ। अम, एक एक सिस्टम था uh, कुछ चार पाँच साल पहले, बिल्डर्स को uh, के साथ पैसे रखना और बड़े बड़े इंटरेस्ट रेट्स मिलते थे, बारह अठारह टक्के।
ये कैसे, ये, ये कैसे काम करता है?
इनके स्कीम्स रहते थे, लाइक ज्वेलर्स के स्कीम्स अभी भी चलते हैं कि आप uh, हमारे पास पैसे दे दो लोन करके और आपको बारह परसेंट मिलेगा, अठारह परसेंट मिलेगा, और कई साल तक वो देते थे क्योंकि वो बिल्डर्स थे, वो तो हाई रिस्क प्रोजेक्ट्स में डालते थे पैसे। फिर वो काफ़ी बिल्डर फेल हो गए और वो सारे पैसे डूब गए। पुणे में एक फेमस केस हुआ था, डी एस कुलकर्णी नाम का एक बिल्डर था, वो डिफ़ॉल्ट हो गया और बहुत सारे लोगों के पैसे उसमें चले गए।
सो मतलब दे इवन ऑफर बारह, पंद्रह, अठारह परसेंट ऑफ रिटर्न्स।
हाँ।
सो ऑब्वियसली कोई मिडिल क्लास आदमी क्यों नहीं, क्यों नहीं डालेगा उसमें पैसा?
हाँ, हाँ।
सो what, क्या एवरेज टिकट साइज क्या होता है इनमें?
अ, तो it depends on the builder and क्या स्कीम है। I have seen कि लोग मतलब एक दो लाख भी लगाते थे।
In a lot of cases ये सब डाइवर्सिफाई करने के बाद भी people hit a road block. एक कभी मैंने क्लिप देखा था, a lady has to go to work after ten months of retirement क्योंकि ख़त्म हो गए उसके पैसे, इन्फ्लेशन इतना ज़्यादा है।
बेसिकली you know पहले रिटायरमेंट एज था फिफ्टी फाइव, फिर uh, काफ़ी कंट्रीज़ में सिक्सटी सिक्सटी फाइव हो गया है। तो जो हम प्रोग्राम्ड है मेंटली कि आफ्टर फिफ्टी सिक्सटी रिटायर ही होना चाहिए, वो नोशन हट हटानी चाहिए।
हटानी चाहिए, राइट।
Not just कि फाइनेंशियल रीजंस के लिए, बट लोग अब इतना ज़्यादा जी रहे हैं एंड हेल्दी लाइफ्स लीड कर रहे हैं that they can work longer, they want to work longer.
Right. I I have seen cases, मतलब मेरी uh, uh, बहुत फ्रेंड्स के जो फादर्स हैं, इवन मदर्स, रिटायर होने के बाद they find some या तो हॉबी या they you know go work somewhere else. कई बार गवर्नमेंट, कुछ गवर्नमेंट जॉब्स में you have to compulsorily retire, right?
हाँ,
तो वो कंपलसरी रिटायर होने के बाद they find a private job क्योंकि दे से देमसेल्व्स कि अभी मुझे दस पंद्रह साल और कोई टेंशन नहीं है, तो मैं काम कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, तो why not.
correct, हाँ, Correct correct. And frankly लोग बोर हो जाते हैं if they retire to seriously I have seen so many old people who are bored stiff, उनको दिन में कुछ करने के लिए नहीं है।
और अगर वो करेंगे तो रिटायरमेंट कॉर्पस ख़त्म हो जाएगा।
हाँ,
<laughs> So that's exact that that's one of the very big problems, क्योंकि हर retired person can not go and find a private job.
seriously, या
तो and her retired those retired person can't you know can't spend their money either. वो बन गया है जो कॉर्पस, वो तो बन गया है, अब तो बच्चों के काम आएगा। तो that scenario is very scary कि
तो it's a cliché कि हर एक जो अभी नॉर्थ में आर डब्ल्यू ए कहते हैं, यहाँ पे सोसाइटीज़ जो होते हैं, सब जो कमिटीज़ रहती है सब ओवर सिक्सटीज़ की रहती है, because उनको दिन में कुछ करने के लिए और नहीं होता, तो सोसाइटी ऑफिस में जाके इसकी प्लानिंग करो, दिवाली पे कौन से दिए ऑर्डर करने उसकी प्लानिंग करो।
हाँ, I I thought of a very bad HR joke but I won't crack it. <laughs>
अच्छा, रंगोली वाला। <laughs>
हाँ, but you're you're very true. मतलब ये ये मैंने नहीं सोचा था, but now that I think of it it's very scary कि यार हम भी अगर रिटायर होते हैं, चलो ठीक है सिक्सटी पे नहीं सेवेंटी पे होते तो करना क्या है।
मतलब I decided कि I will not, as long as I can physically get up and go to work, I will do it. और आपने अगर सब कुछ सही प्लानिंग किया है और उसके बाद कुछ हुआ, आपकी कॉर्पस बहुत कम हुई, तो आपको आ, कुछ मल्टीपल इनकम स्ट्रीम्स होने चाहिए, जैसे आप कोई पार्ट टाइम जॉब कर रहे हो या आ, वापस आप वर्कफोर्स ज्वाइन कर रहे हो।
Right, and specially if you are young, तो वो मल्टीपल इनकम स्ट्रीम्स बिल्ड करना I would say is relatively easy. जितना मुझे लगता है कि जितना इंसान की एज होती है उतना वो चीज़ें कम सीख पाता है।
बिल्कुल,
For example our talented cameraman Rohan is eighteen years old, तो अब जो चीज़ें इसको ज़्यादा समझ आती हैं वो मुझे थोड़ी कम आती है, बट जब मैं <laughs> तो जितना जल्दी करेंगे, जैसे टर्म इंश्योरेंस इंश्योरेंस वाले लोग बोलते हैं जितना जल्दी करोगे उतना कम प्रीमियम, इधर जितना जल्दी लग जाओगे उतना जल्दी चांसेस हैं कि कोई एक नई stream of income which may may even make you happier than your current job could very well be a possibility, but जितना लेट करेंगे वो उतना नहीं होगा।
और मुझे उससे भी कम। बिल्कुल, हाँ।
एक बहुत ही, चलो इससे पहले एक बहुत ही फन चीज़ मैं <laughs> आपसे डिस्कस करूँगा। सबसे पहले let's talk about things that are not in control. Just to summarise, we talked about inflation. Inflation जो यूएस में जो हाल हुआ है, कोई बोलता है कि यूएस में ही हो सकता है, इंडिया में नहीं हो सकता, या जिसका कोई वाइसे वर्सा ओपिनियन है। I think whatever can happen will happen. So prepared होना चाहिए उसके लिए कि ठीक है, अभी जो आपने पॉइंट बोला कि आपका जो लाइफस्टाइल है उसको आपने बहुत जल्दी ज़्यादा अपग्रेड कर लिया है, तो फिर उसको ही मेंटेन करने का, फिर आपको लगेगा कि अगर थोड़ा सा भी लाइफस्टाइल डाउनग्रेड होता है तो that's not acceptable. तो उस चक्कर में हम इनफ इन्वेस्ट नहीं कर पाएंगे, एंड हम इनफ इन्वेस्ट नहीं कर पाएंगे तो हो सकता है things that are not in control such as inflation will mess up our retirement pretty bad.
And in fact India में 2011 टू 13 का जो पीरियड है उसमें डबल डिजिट इन्फ्लेशन था ही, 10 से ज़्यादा था ही।
Right right right. So उस टाइम पे जो लोग रिटायर हुए हैं, आई I think जिनको अभी ये बात नहीं समझ आ रही है उन लोगों से पूछना चाहिए जो उस टाइम पे रिटायर हुए हैं, तो they would be able to explain better.
हाँ। तो जैसे हमने बात की, मार्केट क्रैश कभी भी हो सकता है। 2008 का आ, हमने देखा ही है, टू कोविड में भी हुआ था, ऑफकोर्स कोविड में जल्दी रिकवरी आई, लेकिन ये कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता। और अगर आपकी, आपका जो रिटायरमेंट कॉर्पस है वो बहुत ज़्यादा इक्विटी में है तो फिर आपके लिए वो बड़ा रिस्क बनता है।
राइट, सो उसके लिए the best thing to do is last के कुछ सालों में धीरे धीरे systematically we bring down our allocation of equity.
बिल्कुल।
राइट, तो पहले दिन से पैनिक नहीं होने का।
ओके, सो एक फ़नी चीज़ जो मेरे दिमाग में जस्ट अभी बात करते हुए आई कि कई बार क्या होता है कि अभी तो आपकी शादी नहीं हुई है तो आप रिलेट नहीं कर पाओगे, मेरी भी नहीं हुई है बट मुझे किसी ने करवा दिया रिलेट कि आपने शादी कर ली, the love of your life है ना, आपको हर इंसान जब शादी करता है तब अपना divorce planning कोई नहीं करता है, बट मेरे ओपिनियन में कर लेनी चाहिए एक बार, एंड दोनों दोनों पार्टनर्स को कर लेनी चाहिए, क्योंकि अभी कल बैठ के we were discussing this कि किसी ने कल नहीं देखा है, and in case of such a divorce आपका आधा पैसा कट गया ना, तो मैं ये नहीं कह रहा कि अच्छा कुछ लोग बोलेंगे आधा पैसा कट गया तो आधे लोग भी चले गए, मतलब you are separated now, तो हाँ। ठीक है, it's it's fair, but कई बार still you might have a big family to take care of, you are the sole income bread earner, and आपका डिवोर्स में अगर आपका आधा पैसा चला जाता है और वो भी let's say at a later age से फोर्टी और मे बी फिफ्टी, तो आप उसको कभी रिकवर नहीं कर पाओगे, आप एक्स्ट्रा इन्वेस्ट करके उस वो वाले पॉइंट को वापस रीच नहीं कर पाओगे। What do you think?
बिल्कुल, और डिवोर्स अल्टीमेटली एक लीगल प्रोसीडिंग है, तो जो कोर्ट से ऑर्डर आएगा और आपकी एक्चुअल फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, दोनों में फ़र्क हो सकता है।
Right.
उसके ऊपर कोर्ट केसेस लंबे टाइम तक चलते हैं, मतलब उसके लॉयर्स फीस, बार बार कोर्ट जाना, वो आपके एम्प्लॉयमेंट पे जो इफेक्ट पड़ेगा वो तो अलग ही है।
सो या तो एक तो डिवोर्स और एक वो आपने जो बहुत सही पॉइंट बोला कि बच्चे अपने अपने ही बच्चे हैं, बट आपको ये सोच के Retirement Planning करनी चाहिए कि मुझे किसी से कुछ नहीं मिलेगा, तब अगर बाद में जाके लेट से आपको बच्चों का भी सपोर्ट है, you will live a very happy and you know fulfilled life.
उसको बोनस मानना चाहिए,
उसको बोनस मानना चाहिए। एंड बच्चों को फिर आप वो रिवॉर्ड दे सकते हो कि भाई तुमने हमारा ध्यान रखा, ये लो करोड़ों रुपए। <laughs> बट अगर नहीं रखा तो वो करोड़ों रुपए आपके पास फिर भी होने चाहिए। That's also very important to understand.
बिल्कुल।
So I think Neil, हमने थोड़ा सा ना डरा दिया है लोगों को। <laughs> And if there are ten bad cases, there are there can be ninety good cases as well. So what do you think is the key takeaway? What what is the main learning from this conversation?
तो basically yes, planning for retirement is important, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आप you know आपका जो ओल्ड एज है वो एक स्कैरी टाइम है, आप पैसों पे डिपेंडेंट है जो आपके सेविंग्स है। um, कई सारे एक्सपेंसेस कम भी होते हैं। यंग एज में फॉर एग्जांपल एजुकेशन के एक्सपेंसेस होते हैं, फिर मैरिज एक्सेट्रा, बहुत बहुत चीज़ें होती है जो ओल्ड एज में होती ही नहीं है।
Right.
um, और जो काफ़ी ऐसे लोग हैं you know who have retired जो काफ़ी सिंपल लाइफ लीड करते हैं।
Hmm.
uh, और my grandparents to me are the best example. उनकी लाइफ बहुत ही सिंपल थी लेकिन बहुत ही हैप्पी थी।
Right.
um, तो थोड़ा you know it's not a scary thing, your your retirement can be a lot of fun.
Just make sure you plan it right. तो वेस्ट में एक कॉन्सेप्ट है कि आपकी लाइफ के दो स्टेजेस होते हैं, अक्यूमुलेशन और डीक्यूमुलेशन। अक्यूमुलेशन में आप अपनी सेविंग्स बढ़ाते हो, पैसे कमाते हो, और डीक्यूमुलेशन में आप वो स्पेंड करते हो।
राइट।
लेकिन इंडिया में थोड़ा अलग होता है। इंडिया में जब लोग रिटायर हो जाते हैं तो उनके काफ़ी एक्सपेंसेस कम होते हैं। तो जो सिस्टम है कि ब्रह्मचारी आश्रम, फिर गृहस्थ आश्रम, फिर वानप्रस्थ आश्रम और संन्यास आश्रम, तो ये जो दो वानप्रस्थ और संन्यास आश्रम होता है उसमें लोगों का लाइफ सिंपल हो जाता है, एक्सपेंसेस कम हो जाते हैं और वो आ, उनका रिटायरमेंट इतना स्कैरी काफ़ी केसेस में नहीं होता।
ये कॉन्सेप्ट जो आपने वेस्ट में बताया ना, मुझे एक्चुअली पर्सनली बोलें तो वेस्ट वाला पसंद आता है। वो इसलिए नहीं कि आप स्पेंड करते हो, स्पेंडिंग पसंद नहीं है, बट इसलिए कि इंडियन फैमिलीज़ का ये मेंटालिटी होता है कि हम इतना पैसा जोड़ लें कि बच्चों के लिए करके जाएं। मैं चाहता हूँ कि मैं इतना पैसा जोड़ लूँ so that I have something to give back to the society जिसने हमें बनाया।
correct.
तो मुझे जैसे I love that story, Bill Gates की daughter is interning at some food joint, ऐसा कुछ था, I can't remember, but even you know billionaire kids वो उनको ऐसा सिखाते हैं कि you have to work your way up, आपको सब कुछ ऐसे पका पकाया नहीं मिलेगा, नहीं तो आपका लाइफ में जैसे जो लर्निंग्स हमने ड्रॉ करी, जो जो मेहनत हम कर रहे हैं, जो एम्पायर हमने बनाया है, वो अगर आप बिना सीखे और बिना मेहनत के सीधा हैंड ओवर कर देंगे आपको तो वो बिगड़ भी सकता है।
हाँ, करेक्ट, बिल्कुल।
एंड इंडिया में ऐसे बहुत केसेस हमने देखे भी हैं। तो मुझे ये पसंद है कि if I will ever have a kid, मैं उसको ऐसा पढ़ाना चाहूँगा, ऐसा सिखाना चाहूँगा कि they are you know अपने आप से वो अपनी लाइफ बना सकते हैं। उसके बाद as a parent of course सबका मन करता है कि हम अपने बच्चों के लिए कुछ छोड़ के जाएं, बट उससे इंपॉर्टेंट ये है कि अपने बच्चों के लिए सब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो छोड़ के जाना चाहते हो वो एक्चुअली लर्निंग्स हैं, कि वो लर्निंग्स को यूज़ करके आपका जो फाइनाइट अमाउंट ऑफ मनी है वो उससे भी ज़्यादा अमाउंट खुद से अर्न कर सकते हैं, इतने केपेबल बन सकते हैं वो, वर्सेस कि हमने उनके लिए बहुत कुछ जोड़ दिया ये सोच के कि अब उनको टेंशन नहीं करनी पड़ेगी।
बिल्कुल
मैंने बहुत सुना है लोगों से कि मेरे बच्चों को टेंशन नहीं करनी पड़ेगी, मैं इतना छोड़ के जाना चाहता हूँ। बट उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि अगर आप चाहते हो आपके बच्चे टेंशन ना करें तो आप अपने बच्चों को उतना पुश करो टुवर्ड्स अचीविंग ग्रेटनेस या कुछ स्किल सीखने में ऐसा कुछ।
बिल्कुल। और I think ये चीज़ हमारे ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट में भी एम्बेडेड है। जब हम चार आश्रम की बात करते हैं तो जो लास्ट दो है उसमें एक सोशल एलिमेंट भी इंक्लूडेड है,
हम्म right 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 right. So मुझे ये पसंद आता है कि if you have built wealth, it's आपने सब कुछ कर लिया है जो आप चाहते हो, तो it's it might be finally time कि अब वो वेल्थ आप you know society को रिटर्न करें, क्योंकि उस सोसाइटी ने आपको बनाया।
एटलीस्ट कुछ हद तक जितना आपको पॉसिबल हो।
So Neil, it was quite fun to talk to you.
Pleasure's all mine.
Thank you so much for giving your time.
Thank you.
So कहाँ जा रहे हैं अपन?
अब हम जा रहे हैं कमला मिल्स में सबसे पहले बॉलिंग करने, फिर वहीं पे कुछ खाएंगे, बहुत भूख लग रही है।
ये लीजिए खाने। पहले खाएंगे फिर बोलेंगे।
पहले खा लेंगे फिर बॉलिंग करेंगे। चलो
अच्छा Neil, do you bowl?
यार काफ़ी साल में नहीं की, बट why not.
तो मतलब मैं मतलब बेकार नहीं परफॉर्म करूँगा ना?
<laughs> नहीं नहीं, मैंने वो रैंक लेकर लेकर रखा।
हाय, थोड़ा नीचे, बाय। <laughs> तो नील, आप ओरिजिनली कहाँ से हो?
पुणे से।
पुणे से।
हाँ।
एंड आप मतलब you were brought up in Pune only?
हाँ हाँ।
After our episode we decided to have dinner and Neil was very kind to join us. But उसके बाद हमने नील का पूरा वर्कआउट करवा दिया है। पहले पूरी जिम वाली फील आ रही है, इवन मुझे आ रही है।
पूरी जिम वाली फील आ रही है।
पहले हम जा रहे थे स्मैश बॉलिंग करने, वहाँ पे 45 मिनट्स का वेटिंग टाइम था।
हाँ,
So we decided to go to IKEA. तो वापस अच्छा स्मैश करने के लिए we had to walk for 1.5 kilometre, IKEA आने के लिए another half kilometre walk. And उसके बाद हम एक गलत बिल्डिंग के 4 फ्लोर चढ़ गए। उसके बाद पता चला कि दूसरी वाली बिल्डिंग में आइकिया है।
इसको बोलते हैं मुंबई वर्कआउट।
इसको बोलते हैं Mumbai workout. <laughs> Hi Neil,
फिर आ गए।
<laughs> sorry, thank you so much, it's been really fun, talk to you soon, bye bye.
तो नील से बात करके समझ आया कि आपको सावधान रहना है एंड सतर्क रहना है, क्योंकि कोई भी आपको गलत प्रोडक्ट चिपका गया, जैसे कि कोई एंडोमेंट पॉलिसी या कोई यूलिप, या आप ही के लालच की वजह से आपने कुछ रिस्कियर इंस्ट्रूमेंट्स में इन्वेस्ट कर दिया, तो आपके जीवन भर की सेविंग्स रिस्क पर आ जाती है। तो ना सिर्फ आपको सतर्क रहना है बल्कि अपनी इन्वेस्टमेंट्स को प्रोटेक्टेड भी रखना है। अपने इनिशियल ईयर्स में मेहनत करनी है ताकि आपकी कोई सेकेंडरी सोर्स ऑफ इनकम भी बन सके। इससे इस बात के चांसेस और भी बढ़ जाएंगे कि आप कुछ ऐसा काम कर रहे हो जो आपको पसंद है, एंड शायद इसी वजह से आप रिटायरमेंट के बाद भी अपना मनपसंद काम कंटिन्यू रख सकते हैं एंड जीवन की बोरियत से भी बच सकते हैं और पैसा भी कमा सकते हैं। अब चलते हैं बैंगलोर Ajinkya एंड Anshul से मिलने, इन्हीं टॉपिक्स को थोड़ा और एक्सप्लोर करने एंड मल्टीपल पर्सपेक्टिव्स लेने।
एक और रीज़न है मेरा wint wealth ऑफिस आने का। wint wealth मेरा ही है, I mean I am a shareholder in wint wealth, तो मुझे देखना है कि मेरा धंधा कैसे चल रहा है।
Hello sir.
Hi Anshul,
बढ़िया एकदम, आप सब बढ़िया।
आज खाली है सब कुछ, वर्क फ्रॉम होम,
संडे है आज।
आज संडे है, तो छुट्टी के दिन काम कर रहा है। <laughs> So according to you what is wealth?
Philosophical level पे ये है कि it is about having freedom, having choice to do whatever you want, right? जैसे अगर आपने कभी लोन लिया है तो आपको उसकी ईएमआई चुकाने तक तो काम करना ही है, इतना कमा के करना ही, राइट? तो जब आप लोन लेते हो तब आप फ्यूचर का जो अर्निंग पोटेंशियल है वो आज यूज कर रहे हो, राइट? वेल्थ में उल्टा होता है कि आप आज अर्न करके रख रहे हो ताकि फ्यूचर में ना करना पड़े। तो wealth is about securing future. तो डेट आप करते हो तो पास्ट का कर्जा चुकाते हो, फिर आप न्यूट्रल होते हो, फिर एक दिन का सेविंग होता है आपका, दो एक हफ्ते का होता है, एक महीने का होता है, एक साल का होता है, दस साल का होता है, तीस साल, चालीस साल, राइट? तो आपका एक बार इतना सिक्योर हो गया फ्यूचर तो आप जो चाहिए कर सकते हो, चाहे आप काम करो नहीं करो, हॉबी में कुछ लगाओ, कोई एनजीओ में काम करो, कोई ट्रिप पे चले जाओ, ये करो।
तो wealth is about securing future, right? In my mind, having that freedom, having that choice to do whatever you want is is wealth. And obviously that is also related कि भाई आपका खर्चा कितना है फ्यूचर का भी, राइट? नहीं तो किसी को सौ करोड़ भी कम कर सकते हैं, किसी को एक करोड़ भी काफी हो सकता है, राइट?
ट्रू।
तो ये वो रनवे वाली बात है कि मेरा खर्चा कितना है और मैं उसके हिसाब से मेरे पास कितना साल का रनवे है। अगर वो रनवे इनफ है आपके बाकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी से, आप तीस साल के हो, अगर पचास साल के ऊपर का आपके पास रनवे है तो आप आप वेल्दी हो।
Runway is a commonly used startup term. मानो आप तीस साल के हो, आपको साठ तक रिटायर होना है, मतलब तीस साल है आपके पास पैसा इन्वेस्ट करके अपना Retirement Fund बनाने के लिए। और ये पावर ऑफ कंपाउंडिंग का बेसिक कर्व आप अगर जानते हो तो आपको पता है पहले पंद्रह साल आपका खास पैसा नहीं बनेगा एंड उसके बाद हर साल आपकी वेल्थ मल्टीप्लाई होगी एंड आप अपने रिटायरमेंट गोल की तरफ तेजी से बढ़ेंगे। इनफैक्ट वॉरेन बफेट का भी कंपाउंडिंग कर्व कुछ ऐसा ही था, 99% वेल्थ उन्होंने 52 की एज के बाद कमाई। तो मान लो 60 की एज तक आपने सक्सेसफुली पैसा बना लिया और आपने ये सोचा था कि 90 की एज तक ये पैसा सफिशिएंट होगा जीवन बिताने के लिए, मतलब आपका रनवे हुआ 30 इयर्स। अब कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके एक्सपेंसेस फिक्स्ड रहते हैं एंड 90 की एज तक आते आते उनका पैसा खत्म हो जाता है, which is exactly what they planned. कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो काफ़ी कंजूसी के साथ अपना Retirement Fund स्पेंड करते हैं। एज अ रिजल्ट हो सकता है कि 90 के बाद भी उनके पास पैसा बच जाए। और कुछ लोग रिटायरमेंट के जस्ट बाद बड़े-बड़े खर्चे कर लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल घर या फिर शादी, एंड रिटायरमेंट कॉर्पस का एक बड़ा हिस्सा पहले ही खर्च हो जाता है, जिसकी वजह से हो सकता है कि 90 की एज तक वो ना चल पाए। तो जितने भी साल आपने अपना Retirement Fund चला लिया उतने सालों को बोलेंगे रनवे।
या, आप अभी थोड़ी देर पहले बोल रहे थे uh, कुछ रिपोर्ट के बारे में कि 60% ऑफ इंडियंस,
हाँ, they are like sixty नहीं, वो एग्जैक्ट नंबर नहीं पता, but like majority of Indians are one catastrophe away from poverty. कि एक फैमिली इमरजेंसी हो गई, एक कोई एक्सीडेंट हो गया, जो बड़े खर्चा वाला, आपकी वेल्थ पूरी वाइप आउट हो जाती है। तो उसके लिए ये वेल्थ क्रिएट करना बहुत जरूरी है।
राइट.
एंड मतलब ऑब्वियसली ये वेल्थ में जो उसकी इमरजेंसीज आएगी वो भी कवर करना जो है, आपका एक इमरजेंसी फंड होना चाहिए, हेल्थ इंश्योरेंस होना चाहिए, टर्म इंश्योरेंस होना चाहिए, ये भी वेल्थ क्रिएशन के ब्लॉक्स है बहुत।
कि हमने देखा इतना लाइक कोविड में आपने देखा होगा या पहले डीमोनेटाइजेशन में लोगों के कैश फ्लो क्रंच हो गए थे। तो I think मेरे को एग्जैक्ट नंबर तो याद नहीं है, but multi million people like fell into poverty again.
If you think about it, countries, companies, सिर्फ इंडिविजुअल बंदे को छोड़ के सब अपना इनकम, अपना एक्सपेंस सब ट्रैक करते हैं। We analyse data, we find scope for improvement और we prepare for future. But यही काम अगर हम इंडिविजुअल लेवल पे कर लें, which is not that hard, थोड़ा हाथ पैर मारेंगे, इनफैक्ट अपने फ्यूचर का सवाल है।
I tell you the root cause about this. Like अगर आप हमारा एजुकेशन सिस्टम देखें तो हमको सिक्स्थ में संस्कृत पढ़ाते हैं, सेवन्थ में हिस्ट्री ज्योग्राफी पढ़ाते हैं।
नाइन टेन से फिर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स वगैरह आ जाती है, बट फाइनेंस कभी नहीं पढ़ाया जाता एजुकेशन सिस्टम में, वो ऑप्शनल होता है। अगर आप कॉमर्स अकाउंटिंग लेंगे तब जाके आपको फाइनेंस के बेसिक्स स्कूल में सिखाए जाएंगे। लाइक मैंने साइंस से किया था तो मेरे को इंटरेस्ट था, तो कॉलेज में मैंने थोड़ा मतलब पढ़ा इसके बारे में, तब चीज़ें जाके समझ आई। बट अगर मेरे को फाइनेंस में इंटरेस्ट नहीं होता, ये सब चीज़ें बिल्कुल स्किप हो जाती। जब मैं जॉब करता, फर्स्ट जॉब लगती, पैसे आते, तब मेरे को ये सीखने के लिए एफर्ट मारने पड़ते।
हम्म।
तो I think इसका गुड सोल्यूशन इसकी एटलीस्ट जो फाइनेंस के बेसिक्स हैं, basic frameworks at least on personal finance, अगर इकोनॉमिक्स के बारे में नहीं भी, ये स्कूल सिस्टम में पढ़ाने चाहिए, कंपलसरीली पढ़ाने चाहिए।
संस्कृत में तो मैं फेल हो गया था फिफ्थ क्लास में।
नहीं पास हो जाते तब भी आप मतलब प्रैक्टिकल को इतना कुछ यूज़ नहीं है।
मैं इसीलिए तो फेल हुआ क्योंकि मैं तब पांचवी क्लास में मेरे को समझ आ गया था क्या पढ़ रहा हूँ मैं, क्यों पढ़ रहा हूँ मैं, कहीं मैंने संस्कृत नहीं देखी और ऑप्शनल भी नहीं था, तीन साल आपको पढ़नी है। तो मैं फेल हुआ और मेरी मम्मी कॉप मेरी जो नोटबुक होती है ना, मेरी नोटबुक खोल के देखा, मैंने पूरे साल उसमें कुछ लिखा नहीं था। तो मम्मी पीटीएम में नोटबुक लेके गई, टीचर से टीचर को आर्ग्यूमेंट किया कि आप पढ़ाते नहीं हो मेरे बच्चे को। अब आप सोचो कि सिस्टम कितना क्रुकेड है कि हमारे स्कूल को समझ आ गया कि बच्चों से संस्कृत नहीं हो रही है, इनफैक्ट क्लासेस लेने के बाद भी नहीं हो रही है। तो संस्कृत की वो पूरी गाइड नहीं आती जिसमें हर जो टेक्स्ट बुक के हर क्वेश्चन का आंसर लिखा है, आपको वो दे दी इतनी मैगजीन सी फॉर्म में, बच्चों को आराम से पढ़ समझ में भी आ जाएगी। एंड सब लोग संस्कृत में टॉप करने लग रहे हैं, फिफ्टी आउट ऑफ फिफ्टी सब क्या आ रहे हैं। That means school को भी पता है कि ये गलत हो रहा है, बट अब उस चेंज तो ऊपर से ही आएगा। एंड uh, उस चक्कर में आप सही कह रहे हो क्योंकि हमें जब तक वो नहीं पढ़ाया जाता दिमाग उस डायरेक्शन में नहीं चलता है। अब मैं बहुत ही फनी एग्जाम्पल है, हम कंपनी में LLA ऑफिस में बैठ के डिस्कस कर रहे थे कि यार व्यूज़ ना कम जा रहे हैं शॉर्ट्स के, हम लगता है सात बजे से लेट पब्लिश करते हैं ना तो इस वजह से कम जा रहे हैं, तो अब से सात बजे ही पब्लिश करेंगे। फिर मैंने उसका व्यूज़ का नाइन्टी डेज वाला ग्राफ खोल के देखा कि क्या चल रहा है। नाइन्टी डेज का ग्राफ मैं I show it on screen, but वो ग्राफ ऐसा था एकदम रेंज बाउंड, स्टॉक मार्केट से निफ्टी जैसे वो आया ना छह महीने से साइडवेज, बट साइडवेज में पैटर्न है कि वो हायर लो बना रहा है <laughs> और लोअर हाई बना रहा है, तो यानी वो कंसोलिडेट हो रहा है। अब हम कितने भी मेहनत कर लें, हमको कुछ नया करना पड़ेगा जिसकी वजह से वो यहाँ से ब्रेकआउट करे, एंड वो हमने किया। बट इतना जो जो नॉलेज आपने ट्रेडिंग में सीखा है या जो नॉलेज आपने कहीं और सीखा है वो आप जिंदगी के किसी दूसरे एस्पेक्ट में इंप्लीमेंट कर सकते हो। It's just that school time में या कॉलेज टाइम में आपको वो सीखना ज़रूरी है। अब मेनी पीपल से कि मैथ्स क्यों पढ़ाते हैं इलेवन ट्वेल्थ में, अगर आप मैथ्स नहीं पढ़ते हो, ऐसा नहीं है कि कुछ आप लूज आउट कर रहे हो, but your brain gets trained to you know perceive some different data in a different way, नहीं तो वो आपको बहुत लेट तक भी शायद समझ नहीं आएगा। तो I think वो स्कूल लेवल से ही आना,
I think like कुछ चीज़ें जो बेयर मिनिमम है वो तो हर वो चीज़ थोड़ा थोड़ा तो पढ़ाना ही चाहिए। उसके बाद तुमने लाइक जनरल अवेयरनेस दे दी दस चीज़ों के बारे में, फिर जिसका जिस फील्ड में इंटरेस्ट है वो उसको उसमें स्पेशलाइज कर सकता है। बट I think वो फाइनेंस उन दस चीज़ों में डेफिनेटली फॉल करता है कि एटलीस्ट बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो सबको देनी ही चाहिए स्कूल में।
right. Even if you if you talk about some आर्टिस्ट लोग या कुछ दूसरी फील्ड वाले लोग, they always rely on someone else कि यार हमें फाइनेंस नहीं आता, हमें इंश्योरेंस नहीं आता, तुम हमारा देख लो, तुम हमारा देख लो। And when they say that, सामने वाले को लगता है कि इसको तो कुछ भी नहीं पता है, तो मैं इसको यूलिप भी बेच सकता हूँ, मैं इसको ये भी मिससेल कर सकता हूँ, वो भी कर सकता हूँ। And that's exactly what happens. It happened with my cousin, it happened with some of my friends. And वो आज भी वो ये कहते हैं, कभी कभी मुझसे पूछ लेते हैं, बट अब वो एज एक बार आपकी निकल गई ना, then when you enter your thirties या फोर्टीज, अब वापस से बैठ के वो सब सीखना हर किसी के बस की बात नहीं होती। So I think we wanted to convey कि wealth should liberate you, anything that liberates you या gives you freedom is wealth, ठीक है। But now I want us to talk about कि कुछ लोगों के लिए वेल्थ कुछ और भी चीज़ें हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल, जब आप बूढ़े होते हो तो आपकी रिक्वायरमेंट्स बहुत कम हो जाती है। ऐसा लगता है, हम प्लानिंग इस हिसाब से करते हैं कि ये वाला लाइफस्टाइल हमको कंटिन्यू करना है। हम दो जगह फेल होते हैं। एक तो हम ये सोचने में फेल हो जाते हैं कि एज we grow old हमारे एक्सपेंसेस बढ़ेंगे धीरे धीरे। हम ये भी सोचने में फेल हो जाते हैं कि जब हम रिटायर हो जाएंगे तो शायद हमारे एक्सपेंसेस वहां से कम भी आ जाएंगे। तो उस केस में how do you personally build your wealth?
ये ना थ्रेशोल्ड डिफाइन करना पड़ता है, मतलब कि कितना मेरे लिए इनफ है और इसके बाद जो मिले वो बोनस है, और कितना मेरे एक्चुअल सस्टेनेंस के लिए जरूरी है, बाकी मैं अपने पैशन के लिए कर रहा हूँ, मजे के लिए कर रहा हूँ, मुझे अच्छा लगता है इसलिए कर रहा हूँ। तो वो लोग है ना, पहले लगता है कि हाँ एक करोड़ हो जाएगा ठीक है, फिर वो लगता है दो करोड़ हो जाएगा ठीक है, फिर वो पाँच करोड़ हो जाएगा ठीक है, फिर पचास भी काफ़ी नहीं होता, राइट। एक्चुअली शायद आप कुछ तो एक नंबर होगा जो आपके लिए मिनिमम सस्टेनेंस के लिए काफ़ी है। वो होने के बाद एक मतलब वो क्या है कि कोई उतना एक्टिवली सोचता ही नहीं है। जनरली मैं किसी को भी पूछता हूँ रिटायरमेंट कॉर्पस, वो एक ही नंबर होता है। ये मैं हमेशा कई लोग दोस्तों से पूछता कितना चाहिए रिटायरमेंट, तो हमेशा बोलता दस पंद्रह, तो आठ चले, आठ भी चल जाएगा, फिर दस क्यों, राइट।
<laughs>
तो because एक है आपका मिनिमम नंबर और एक है जो मतलब फिर तो खाली है एकदम पूरी, बट एक मिनिमम सस्टेनेंस तो लोग क्या, और वो जो मिनिमम नंबर है ना वो इन्फ्लेशन के साथ बढ़ेगा जनरली, इन्फ्लेशन के आसपास। जो आपका कंफर्टेबल नंबर है ना बहुत ज्यादा कम, वो आपकी लाइफस्टाइल के साथ बढ़ेगा, और आपकी लाइफस्टाइल एग्रेसिवली बढ़ेगी, आपकी Lifestyle पंद्रह परसेंट से बढ़ेगी, इन्फ्लेशन सात परसेंट।
Right. Hmm.
तो वो नंबर को चेज करते जाओगे तो बाकी सब सेक्रीफाइस होने वाला है, because it is escalator, right. वो आप आपकी लाइफस्टाइल पंद्रह परसेंट मतलब आपका कॉर्पस आज सौ रुपए का था, वो नेक्स्ट ईयर एटी फाइव का होने वाला है, तो आपको पंद्रह परसेंट बढ़ाना है तो बढ़ाना है, तो इतना भागेगा तो होने ही वाला है। तो दो नंबर किसी के नहीं होते। तो मैं खुद के लिए डिफाइन किया कि मेरे दो नंबर हो कि ये कंफर्टेबल है, इसके बाद आएगा तो अच्छा है। मतलब मैं मतलब मैं एक इनफैक्ट मेरे पापा से ही बात कर रहा था कि वो बोल रहे थे मेरे को अभी बिजनेस और बड़ा बनाना चाहिए।
तो मैंने बोला अच्छा आपको बिलियनर बनना है क्या? तो बोले हाँ बनना है। तो मैंने बोला बट उसके चक्कर में बिजनेस डूब जाएगा तो वो रिस्क है उसमें, चाहे बोले नहीं, राइट। तो बिलियनर सबको बनना है, उसके लिए रिस्क कितना लेना चाहिए या वो तो एक आपका वो होना चाहिए कि ये मिनिमम है, अब इसके ऊपर जो मिले उसके लिए मैं रिस्क भी ले सकता हूँ, उधर मैं गिव अप भी कर सकता हूँ कि मुझे नहीं चाहिए इतना, तो मुझे I probably would spend time with my family, probably on my health वगैरह वगैरह वगैरह।
हम्म right
एक बट इंडिया जैसे कंट्री में जहाँ कोई सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, जैसे वेस्टर्न कंट्रीज में सोशल सिक्योरिटी होती है जो आपको लाइक वो पेंशन का एक या जो भी आपके हेल्थ पूरा टेक केयर केयर जाता है, अगर आपकी जॉब जाए तो स्टेट आपको पैसे देती है हर मंथ, उस टाइप का कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, कोई कुशनिंग नहीं है, तब एक मिनिमम वेल्थ होना बहुत जरूरी है। वो करने के लिए अगर कुछ कुछ ट्रेड ऑफ करने पड़ेंगे तो कर, मतलब मेरा पर्सनल मानना है कि वो मिनिमम पहुंचने के लिए अगर मुझे कोई ट्रेड ऑफ करना है ना तो वो मैं कर दूंगा। उसके चक्कर में मेरे थोड़े रिलेशनशिप थोड़ा बैक बर्नर पे चले जाएंगे, which is उसके बाद इट इज इवन फील कि फिर पैसा probably I will prefer family more than पैसा, राइट। तो ये ये फ्रेमवर्क्स किसी की क्लियर नहीं, बेसिकली पर्सनल फाइनेंस की कोई एजुकेशन ही नहीं राइट, तो इसकी वजह से ये ये सब है।
राइट
तो मेरे को ऐसा लगता है कि आप एक बार मिनिमम थ्रेशोल्ड हिट कर दिया, फिर एवरीथिंग is at parity, पैसा हो गया, फैमिली हो गई, हेल्थ हो गई, और आपके बाकी भी रिलेशनशिप्स हो गए, ये आपकी खुद की एंजॉयमेंट की ट्रैवल करना है बाहर जाके कहीं।
right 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 I I think आपने वो बात एकदम सही बोली। आपका एक मिनिमम के बाद आपको रुकना आना चाहिए कि आए मतलब आ जाए तो बढ़िया है, but my priorities will be towards my family या माई रिलेशनशिप। यहाँ भी बहुत लोग मेरे हिसाब से गलती करते हैं एंड बहुत कम लोग ऐसा as a percentage of you know total population इतना आगे तक बहुत कम लोग पहुंच पाते हैं कि सक्सेसफुली उन्होंने अपना वो मिनिमम नंबर अचीव कर लिया है, तो maybe ten percent of India. But वहां पे भी इफ यू नोटिस कि अगर कोई किसी के पास दस करोड़ आ गए हैं, तीन चार लोगों की फैमिली है, it should be enough, but they aspire for hundred, they aspire for thousand. And बहुत अच्छी सेइंग है, I don't know कहाँ से सुनी थी मैंने, कि हो सकता है दस करोड़ और सौ करोड़ में फ़र्क हो, बट सौ करोड़ और हज़ार करोड़ में कोई फ़र्क नहीं है।
हाँ, यस
क्या करोगे आप इस पैसे का? बट आप सौ करोड़ से हंड्रेड थाउजेंड करोड़ कमाने के लिए जो रेस में लगे हो, उस चक्कर में अगर आप अपनी फैमिली के साथ नहीं हो, तो in that sense you are not chasing wealth, you are just chasing chasing cash. क्योंकि वेल्थ तो आपकी वेट कर रही है घर पे, family is your wealth in that sense.
yes, नहीं सिमिलर, मतलब वो दस कोई सेम चीज ये भी कह सकता है कि एक करोड़ और दस करोड़ में फर्क है, बट दस करोड़ और सौ करोड़ में फर्क नहीं है। वो एक अपना वो बार डिफाइन कर
हाँ, डिपेंड्स ऑन उसका बार ही अगर वहाँ है, लेट से वो tier two tier three city में रहता है, आराम से तीस तीस साल निकाल सकता है वो उतने पैसों से, कोई दिक्कत नहीं आएगी।
यस।
आई थिंक ये थोड़ा डेवलपिंग कंट्रीज में ज़्यादा रहता है, क्योंकि अगर आप अभी हमारी जनरेशन देखेंगे तो हमारी जनरेशन ने जब वो मतलब बचपन में काफ़ी स्केर्सिटी भी देखी है, क्योंकि इंडिया में वेल्थ नाइन्टीज़ के बाद ही आया है, तो कहीं ना माइंड में वो डीपर लेवल पे उन पुराने दिनों की वो भी है कि यार मेरे पे लेट्स से दस करोड़ है ना, ये छीन भी सकते हैं क्योंकि मैंने वो दिन देखे हैं।
Right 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 right
तो इसलिए आपको दस करोड़ से भी कंटेंटमेंट नहीं आएगा। आप चाहोगे यार ये दस करोड़ हो सकता है इसमें से पाँच करोड़ चले जाए, तो मैं इसको दस को पंद्रह कर लेता हूँ कि पाँच करोड़ चले भी करो दस तो रहेगा।
right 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 ये ये आई हंड्रेड परसेंट अग्री।
तो I think वो थोड़ा डीपर लेवल पे उससे भी आ रहा है।
ये मे, इवन मेरे साथ है, मतलब इतना ज्ञान मैं दे रहा हूँ <laughs> मेरे साथ भी है ये, क्योंकि हमेशा मेरे दिमाग में ये रहता है कि अगर मैंने वो दिन दिन अचीव कर लिया जब मेरा मिनिमम नंबर हिट हो गया, वो उस उसके लिए गट्स चाहिए आपको कि अब मैं काम नहीं करूंगा, अब मैं लेट से ट्रैवल पे निकल रहा हूँ, या अब मैं थोड़ा टाइम एक साल का सबैटिकल लेके फैमिली के साथ बैठ रहा हूँ। वो आपको करने के लिए, वो इनिशिएट करने के लिए बहुत ज़्यादा गट्स चाहिए, स्पेशली हमारे लिए, क्योंकि हमारा, अगर मैंने एक साल का ब्रेक ले लिया, मैं कोई अक्षय कुमार नहीं हूँ। इवन अच्छा, बहुत सही एग्जाम्पल आपको देता हूँ, मुझे नहीं पता था, मुझे ऋषभ ने बताया कि राजेश खन्ना है ना, तो I was told कि he went for a couple of years, took a sabbatical, America चले गए एंड ओशो की शरण में चले गए। एंड वहां से जब वापस आए तो even Bollywood did not accept him, मतलब लोगों को लोग भूल ही गए कि ये कौन है। जब इतने बड़े स्टार के साथ ऐसा हो सकता है तो एक मेरे जैसे यूट्यूबर के साथ बहुत आम बात है कि अगर मैं एक महीना भी हट जाऊं तो यूट्यूब पे इतना कंटेंट है, इतना you know creators हैं इतने ज़्यादा, और सब कुछ ओवरवेलमिंग लगता है। तो यूट्यूब का रिकमेंडेशन सिस्टम चेंज हो जाएगा। अब फिर मैं कंटेंट बनाने लगूंगा तो किसी के पास नोटिफिकेशन नहीं जाएगा, किसी की फीड में नहीं आएगा कि मनदीप वापस आ चुका है। एंड ये this is a very big fear. तो हो सकता है लेट से आज मान लो मैंने मेरा मिनिमम नंबर अचीव कर लिया और मुझे ब्रेक लेना है, तो ये मेरा अंदर एक बहुत बड़ा मेंटल बैटल चलेगा कि अभी लेना चाहिए। एंड ये I think सिर्फ हमारे साथ नहीं, हर बिजनेस में या हर इंसान के साथ रहता है कि ये हमने खो दिए तो क्या होगा। इवन मेरी मम्मी का अभी भी वही मेंटालिटी है कि सौ रुपये की कोल्ड कॉफ़ी क्यों पीनी है, तीस वाली पी लेते हैं, या तीन सौ वाली क्यों पीनी है, सौ वाली पी लेते हैं। और मम्मी मुझे डांटती हैं फिर कि तू तुझे तो आता ही नहीं है पैसा बचाना, मैं बचा रही हूँ जो मेरी अलमारी में रख रही हूँ ना, उस वो देखना किसी दिन काम आएंगे। और फिर बहुत चुभता है कि किसी दिन वो सही में काम आ गए <laughs> तो तो क्या होगा। तो कहना बहुत आसान है कि हम छोड़ सकते हैं एक टाइम पे या फिर हम दूसरी चीज़ों पे जा सकते हैं, जाना भी चाहिए, बट I think ये डर बहुत रोक के रखता है लोगों को।
वो चलेगा, मतलब it's a good to have problem, right? At least you have you have freedom, मतलब वो wealth, you already have that wealth कि you can think think about a labour labour who works who is 40, उसको चॉइस ही नहीं है, उसको करना ही पड़ रहा है, उसकी वेल्थ कुछ क्रिएट नहीं हो रही है अनफॉर्चुनेटली।
ट्रू ट्रू
उसकी क्या गलती है, सिस्टम की क्या गलती है, ये अलग बात है।
हम्म
But I think this like being in a position where you have you face such question is itself achievement in my opinion.
Exactly exactly, ये वो फर्स्ट वर्ल्ड प्रॉब्लम्स पे चला गया।
चला गया, आप करो क्या, वो बहुत इमेटेरियल है उसके बाद, बट ये प्रॉब्लम आपको फेस हो रही है, ये लाइक बधाई हो आपको, मतलब
नहीं नहीं अभी नहीं हो रही है, मैंने एग्जांपल दिया हाइपोथेटिकली लेट से कि मैं वहां पहुंच गया, अभी नहीं।
हाँ, मतलब मैं बट बॉटम लाइन यही है कि उसके बाद क्या करे ना आदमी, वो कॉन्शियस एक थॉट होना चाहिए आपके माइंड में कि यार हाँ इतना पैसा हो गया, मैं कुछ अलग प्रायोरिटाइज कर सकता हूँ क्या, ये किसका क्या इंपॉर्टेंट है। उसके बाद भी शायद आप ये डिसाइड करोगे नहीं मुझे यही करना है, which is okay, but let's आज तो आपके पास वो चॉइस नहीं है ना।
हम्म। हाँ,
वो, वो माइलस्टोन ये है कि वो चॉइस आनी, वो वेल्थ क्रिएशन है।
wealth is choice, wealth is choice, rightly said.
हाँ,
ये बात मैं किसी लेबरर के सामने कर दूं ना, मुझे वो मारेगा। <laughs> क्या डिस्कशन कर रहे हो ये? <laughs> अच्छा, पहले तो आप ये बता दो कि आप रिच बैकग्राउंड से हो या मिडिल क्लास बैकग्राउंड से हो?
नहीं नहीं, I come from a middle class background. We had a large joint family and my father was the only earning member. He used to work in a, a bank.
my father runs a business, but very small business. मतलब जो भी ग्रोथ हुआ है बिजनेस का लास्ट दस साल में हुआ है, तो till I got into college और got out of the college, very middle class upbringing.
Okay, nice. So आपको, अच्छा, अब रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे है? मतलब फैमिली अपने आप को सस्टेन करती है या do you provide for your families?
नहीं, फॉर्चुनेटली मैं मतलब my family sustains by themselves, so I don't have to support, and it's a very privileged position. I am very grateful to be in that position.
Right, right.
Very similar, like uh, my father was in a bank and uh, तब तक तो पेंशन का कंसेप्ट था, तो पापा को पेंशन आ रही है and my wife is also working, so no dependent as such as of now.
In your experience आपका किसी मेरे जैसे से पाला पड़ा है, मैं आपको बताता हूँ क्यों पूछ रहा हूँ। जैसे मतलब we have faced a lot of ups and downs and मतलब ऑलमोस्ट जैसे वन Catastrophe अवे वाला जो आपने एग्जांपल दिया था वो हमारे साथ हो चुका है, और एक बार नहीं दो तीन बार हो चुका है। तो उस समय वो हमने वो वाले दिन भी देख लिए। अब मैं थोड़ा बहुत कमाने लगा हूँ तो मेरे ना वो वैसे वाले गोल्स बनते हैं कि अच्छा मैं इतना कमा लूँगा ताकि मैं पापा मम्मी को कुछ ऐसा दे दूँ। अब फॉर्चुनेटली मैं उनसे डिस्कशन करके ही ये काम करता हूँ कि उनको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि अच्छा इतना सारा पैसा एक जगह एलोकेट कर दिया, पूछ तो लेता हमें चाहिए कि नहीं चाहिए। So that is exactly what I am coming at कि how important is it to discuss with your family before you know beginning the race, before start chasing money.
I think uh, broad expectation तो अलाइंड होना चाहिए कि like in India like we stay as a family, ऐसा नहीं है कि parents अलग रह रहे हैं बच्चे अलग रह रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आप सेम घर में रह रहे हो तो जो आपके मीडियम से लॉन्ग टर्म गोल्स हैं उस पर एक कैंडिड डिस्कशन तो होना चाहिए कि कितना आप टाइम फैमिली को दे पाओगे, कितना आपको काम के लिए चाहिए, अपने स्पाउस को कितना टाइम दे पाओगे, वो सब आई थिंक ब्रॉड एक्सपेक्टेशन होना चाहिए। और उसी डिस्कशन का पार्ट है कि like as a family like अगर आपके कोई वेल्थ टारगेट्स हैं uh, वो कितने हैं, घर में लाइक सब uh, सबका इंश्योरेंस है नहीं है, फैमिली इंश्योरेंस है नहीं है, मेडिकल इंश्योरेंस है या नहीं है, अगर लाइक एटलीस्ट मैं तो अपनी वाइफ से अपने इन्वेस्टमेंट भी डिस्कस कर लेता हूँ कि where is she investing, where I I am investing, क्योंकि she is also from the finance background, तो डिस्कशन भी फ्रूटफुल रहता है। तो it's I think always good to have at least the expectations correct at a family level, and उसके ऊपर अगर आपको इंडिविजुअली भी डिस्कस करना है तो कर सकते हैं आप।
इसमें क्या है, जैसे हमने पहले बात किया ना, wealth is not a corpus, it is runway. पाँच करोड़ का कॉर्पस है जिसका एक करोड़ का खर्चा है उसके लिए रनवे पाँच ही साल का है, जिसका पाँच लाख है उसके लिए सौ साल का है, राइट। तो आपको वेल्थ आपकी चॉइस आएगा रनवे से, रनवे ज़्यादा है तो कॉर्पस से कोई फर्क नहीं पड़ता, राइट। तो कॉर्पस रनवे के दो पार्ट, एक तो कॉर्पस है, दूसरा आपके एक्सपेंस है। अब ये एक्सपेंस एज अ फैमिली है, राइट, because वो expense are very tightly related to lifestyle. तो एज अ लाइफस्टाइल ही साथ में होगा, राइट, कि कहीं किसी को अच्छे घर में like as a in a family किसी को शायद फॉरेन में छः महीने में ट्रैवल करने में अच्छा लगता है, किसी को वो ऐसा होगा कि नहीं भाई फॉरेन में जाना ही नहीं है, राइट।
हम्म।
तो ये पूरा एक्सपेंस वो जो मेजर उसका डिनोमिनेटर है आपके, मतलब मतलब if you say runway is equal to corpus divided by expense, yearly expense, तो yearly expense is lifestyle question and it is a family, साथ में रहते हो आप। इंडिया में तो फैमिली यूनिट की तरह रहती है, राइट। तो वो इसलिए डिसाइड करना तो पड़ेगा ही आपको कि, और वो बहुत छोटी छोटी चीज़ों से होता है कि घर का बजट क्या होना चाहिए, सब्जी मंगवानी है तो कौन सी वो ऑर्गेनिक मंगवानी है जो तीन एक्स प्राइस पे आती है या नॉर्मल मंगवानी जो वन एक्स प्राइस पे आती है, because that defines your lifestyle, right.
And not not just in expenses but also in investments, क्योंकि कोई बच्चा अभी अभी कमाना चालू किया, मान लो उसने अच्छा खासा पैसा कमा लिया है, बट अगर वो अपने parents से डिस्कस नहीं करता है कि इस पैसे को कहाँ इन्वेस्ट करना है, तो वो तो शायद हो सकता है हम जैसे यूट्यूबर्स का वीडियो देख के बोले अरे शेयर्स में लगा दूंगा, म्यूचुअल फंड्स में लगा दूंगा, लगाने जा ही रहा होता है, पापा इधर मोड़ देते हैं, ये रहा प्रॉपर्टी, इधर खरीद लो। तो I think ये भी डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है कि आपके इन्वेस्टमेंट्स कैसे होने चाहिए जिसमें सारे फैमिली मेंबर्स का कंसेंट हो।
हाँ, अब ये दूसरा मैंने मतलब इनफैक्ट जब हम वेल्थ वेल्थ के कस्टमर से बात करते हैं ना तो वो डिस्कस नहीं करना चाहते, बिकॉज इंडिया में प्रॉब्लम दूसरा एक है कि आप जब फैमिली से डिस्कस करते हो एक ऑब्लिगेशन बनता है कि वो सुनना पड़ता है, राइट।
हम्म।
तो डिसएग्रीमेंट का कॉन्सेप्ट ही नहीं है, मतलब हम डिसएग्रीमेंट को डिसरिस्पेक्ट ही मानते हैं कि मैं आपने पापा की बात नहीं सुनी मतलब आप पापा को रिस्पेक्ट ही नहीं करते, राइट। ये जो एक्सट्रीम है ना, इसकी वजह से बहुत नुकसान होता है, लोग डिस्कस ही नहीं करते। टू the extent में ये पता है कि जो मतलब मुझे एक बंदे ने ये बोला यार मैंने इतना कमाया बट मैं घर वालों को बताया नहीं हूँ, क्योंकि वो खर्चा ज्यादा करना चालू कर देंगे, या वो मुझे बोलेंगे कि तू यहाँ जमीन ले ले, ये कर ले, ये इसको इतना कजिन को इतना लोन दे दे, कजिन का एजुकेशन का देख ले। तो I think वो एक एक्सपेक्टेशन उसके ये डिस्कस करने से पहले एक्सपेक्टेशन भी होनी चाहिए कि डिसीजन मेकर कौन है, और डिसएग्रीमेंट डजेंट मीन डिसरिस्पेक्ट। तो ये डिसरिस्पेक्ट वाली बात में नहीं जाना है ना, बड़ों का आदर करना है, इसके चक्कर में लोग डिस्कस ही नहीं करते। ये रीजन है मुझे ये मतलब किसी से भी आप पूछो तो उसको ये नहीं लगता कि मैं मेरे मम्मी पापा को बिना पूछे डिस्कस करके या फैमिली में एल्डरली लोगों से बिना डिस्कस करके पूरा वेल्थ प्लान कर लो। उसको डर है, मैंने पूछ लिया और उसने बोला ये फ्लैट ले ले, वो लेना पड़ेगा।
<laughs> ट्रू।
ये यहाँ सबसे बड़ी प्रॉब्लम है।
बट ये I think generational change से ही पॉसिबल है। अभी कितना भी कुछ समझा लें कि मतलब क- कई बार होता है कुछ फैमिलीज का वो बैकग्राउंड ही ऐसा होता है कि वेरी स्ट्रिक्ट, आपको माननी ही पड़ेगी बात, और फिर आप समझाओगे तो बोलोगे ज़्यादा बड़ा हो गया है, हमें सिखाएगा,
हाँ हाँ, मतलब वो अलग ही, मतलब वो
वो इ- दिल पे ले गए वो,
इसका रिलेटेड पॉइंट है कि मतलब जनरेशन गैप भी है काफ़ी, लाइक क्योंकि हमारे जो parents हैं उनके पास लाइक एज अ इन्वेस्टमेंट क्या चॉइस था, एफडी था या एलआईसी का पॉलिसी था। तो मेरे जितने आधे दोस्त हैं उन्होंने जब भी अपने parents से गाइडेंस लेने का डिस्कशन किया तो इनपुट यही आया कि या तो एलआईसी कर लो या एफडी कर लो।
और कुछ और करोगे तो डांट पड़ जाएगी।
करेक्ट करेक्ट। इक्विटी, इक्विटी तो फ्रॉड है, इक्विटी तो फ्रॉड है, शेयर मार्केट तो फ्रॉड है, वहाँ सब, हाँ या प्रॉपर्टी।
प्रॉपर्टी या प्रॉपर्टी
तो I think ये भी, ये भी थोड़ा रीज़न है कि मतलब इतना फ्रूटफुल डिस्कशन नहीं होता तो लोग डिस्कस ही नहीं करते हैं।
बट I think ये सॉल्व होना चाहिए, मतलब जिसको भी एटलीस्ट ये चमकता है कि अच्छा ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, they should sit and discuss with their family. होता नहीं है वो बात अलग है, बट ये भी आपको फिर वेल्थ अचीव करने से रोकता ही है कि चलो इन्वेस्टिंग करा रहे हो, चलो किसी ना किसी तरीके से तो वेल्थ बढ़ रही है, बट आपने कुछ अलग अलग प्लान्स कर रखे थे खर्चे, आपने बस फैमिली से बात नहीं करी, आपकी फैमिली ने प्लान कर रखे थे, बस आपने बात नहीं करी उनसे, तो बाद में वो एनीवे करने पड़ेंगे। जब आप, जब भी आपकी बात होगी तब भी वो आपसे करा देंगे, कभी वो ही आके पूछ लेंगे चल बता कितना पैसा है, ये करना है वो करना है, ये वाला चीज़ खरीदना है वो खरीदना है। और अगर आप बात करके डिस्कस करके वो पैसा एलोकेट करवा सकते हो टुवर्ड्स your future, तो I think important है, करना चाहिए। It's it's hundred percent worth it.
नहीं करना चाहिए ही आइडियल सिनेरियो में, बट उसके साथ जो हेडेक आता है उसकी वजह से लोगों का ट्रेड ऑफ होता है। मतलब वो लोग ये चाहते हैं कि आ, मतलब ये वेल्थ से रिलेटेड नहीं है। पहले मुझे लगता था कि यार न्यूक्लियर फैमिली से स्ट्रेस बढ़ रहा है, बट एक्चुअली रिसर्च शोज कि न्यूक्लियर फैमिली में स्ट्रेस कम होता है जॉइंट फैमिली से।
हाँ,
तो वो क्यों है? क्योंकि वही वो disagreements are seen as disrespect, तो उसकी वजह से क्लैशेस होते हैं। वो सिमिलर ही है, वो इसकी वजह से ही लोग डिस्कशन से, in ideal world they should discuss, they will disagree, somebody will take decision and things will move on. वैसे होता नहीं है। यहाँ तो ऐसा होता है कि मेरे तो एक दोस्त का ऐसा पता है कि उसके जैसे वो नासिक का दोस्त है, तो उसके पापा ने बोला तुझे फ्लैट लेना है ना, तू बैंगलोर में नहीं लेगा, तू नासिक में ही लेना, राइट? तो <laughs> तो अभी वो फ्लैट ही नहीं ले रहा।
ये मैंने सुना है, बहुत सुना है, मतलब ये कि कुछ भी करो ये मत करना वो, और वो मतलब I think वो भी खेलते हैं, उनको पता है कि यार थोड़ा बहुत लाइटली बोलेंगे ना तो ये आर्ग्यूमेंट करेगा, कुछ ऐसा बता दो बैक स्टोरी से, बहुत ही बैड एक्सपीरियंस, कुछ भी करो ये मत करना, तो फिर वो आर्ग्यूमेंट ही खत्म हो गया ना उसका, कैसे समझाए।
तो ये यस, इसकी वजह से हाँ, तो मतलब मुझे ऐसा लगता है कि वो बहुत पर्सनल चॉइस है, डिपेंडिंग किसकी फैमिली कैसी है।
<laughs>
जैसे मैं मेरे parents के साथ बहुत डिसएग्रीमेंट करता हूँ, उनको कोई बहुत फर्क नहीं पड़ता, वो बताएंगे कि ये सही लगता है हमारे हिसाब से, तुझे जो करना है कर, तो मैं सब बात कर सकता हूँ।
मैं भी सेम ऐसे ही करता हूँ, बट uh, मैंने देखा इवन मेरे फ्रेंड्स हैं ऐसे, इवन मैं किसी एक अंकल से बात कर रहा था, कुछ कुछ ब्रीफ टाइम के लिए उनसे मिला था मैं, और वो म्यूचुअल फंड्स रिडीम कर रहे थे, तो उनका एक क्वेश्चन था मुझसे कि अभी मैं दो बज गए हैं तो अभी करूँगा तो एनएवी मिल जाएगी या कल की मिलेगी? मैंने कहा अभी तो मुश्किल है, तो चल फिर भी कर देता हूँ। तो वो लॉस बुक कर रहे थे टैक्सेस के लिए। तो मैंने कहा अंकल ये इसका काफ़ी एक ईजी तरीका है, आप अभी तो कर लो फिर मैं आपको बताता हूँ। बट उसी कॉन्वर्सेशन में मेरे को रियलाइज़ हुआ कि शायद वो नहीं मेरी बात को शायद सीरियसली नहीं, नहीं लेंगे, और उन, उनको नहीं पता था कि I am from labour law advisor, ऐसा कुछ कुछ बैकग्राउंड भी नहीं पता था। मैंने कहा आप तो बिल्कुल ही नहीं लेंगे, पहले चलो इनको फॉरवर्ड कर देता हूँ दो चार वीडियो, फिर हो सकता है बात करें। बट बहुत डिफिकल्ट है, अप्रोचेबिलिटी खत्म हो जाती है कि पापा सामने बैठे भी है ना तो बात जाते ही जाते बच्चा सोचने सोच के जा रहे हो कि इन्वेस्टमेंट की बात करूंगे, और जैसे ही वहां पहुंचोगे पापा खाने में क्या खाओगे। <laughs>
हाँ हाँ ये होगा,
इतना अगर अप्रोचेबिलिटी कम रह जाएगी तो फिर मुझे लगता है कैसे ही अपन आगे बढ़ेंगे। अच्छा, one thing I like to discuss कि आपने मल्टीपल रिसेशंस देखे हैं, मैंने तो नहीं देखे क्योंकि 2008 में तो मैं पता नहीं क्या कर रहा था, आप कुछ तो कर ही रहे थे।
नहीं, हम भी यंग ही हैं।
हम भी ये
<laughs> नहीं मतलब मेरे से तो ज़्यादा दिमाग था।
नहीं नहीं नहीं, I could be younger than you.
<laughs> क्या बात कर रहे हो?
हाँ, how old are you?
ये मुझे पता है you are not younger than me, तो मैं अभी सत्ताईस का ही हूँ।
I am thirty one, तो ऐसे कोई ये नहीं।
आप थर्टी वन ही हो?
हाँ हाँ हाँ, जब 2008 का रिसेशन
थर्टी टू
Thirty two. So have you और have you not seen recession?
not
recession देखा है बट कॉलेज में था तब।
अच्छा, कॉलेज में थे।
मैंने वो घर से देखा कि मेरे पापा का बिजनेस बहुत सफर हुआ था 2008 का। मैं 2008 में कॉलेज गया, बट मतलब बहुत क्लोजली नहीं, फिर भी मतलब ऐसे I didn't face any brunt of it as such because the business got out of the recession. But हाँ, मतलब I could see कि हाँ कुछ कुछ चल रहा है, बिजनेस पे बहुत इम्पैक्ट आ रहा है। In fact I have first memory कि हाँ माइक्रो इससे इफेक्ट होता है भाई इंडिविजुअल की, वो 2008 का है। बट ऐसे कोई उसके बाद कोई ऐसा प्रॉपर रिसेशन आया ही नहीं।
हाँ, रिसेशन नहीं, I mean like पिछले पाँच साल में काफ़ी इवेंट्स हुए हैं। पहले लाइक डीमोनेटाइजेशन हुआ था, फिर I L F S default हुआ, कोविड आ गया, तो all these are like kind of mini macro shocks only.
हाँ
So इसमें आप मतलब आप you deal with your clients at wint Wealth, आपने क्या बिहेवियरल चेंज देखा है? हर बार जब कुछ शॉक आता है तो आपके क्लाइंट्स क्या बोलते हैं आपको?
नहीं, मतलब ये तो फेमस सेइंग है कि like after every bull market there are new debt investors in like born, right? कि जैसे बुल मार्केट खत्म होता है उसकी बियर मार्केट जब जाता है तब लोगों को डेट का मीनिंग पता चलता है, right? So after every bull rally it there is a time for new debt investors to be born. तो होता है कि लोग, जैसे मैंने देखा है जब भी लोग पहली बार आते हैं ना मार्केट में, तो उनका होता है मैं पंद्रह परसेंट एक्सेल बनाते हैं, पंद्रह परसेंट सी ए जी आर इतना ये बनेगा, इतना ये बनेगा। फिर वो जब वो एक रैली देखते हैं ऊपर वाली नीचे वाली, तब उनको लगता है अरे हाँ दस ग्यारह बारह परसेंट ही सही है। <laughs> तब उनको डेट समझ में आता है कि हाँ वो किस तरह बैलेंस करना चाहिए, कितना ये होना चाहिए, थोड़ा मेरे को डेट पे एक्सपोजर होना चाहिए। तो I think every recession के बाद वो रैशनलाइजेशन आता है। जैसे जिसने लेट से जून 2020 में चालू किया जब मार्च में तो मार्केट गिरा था, उसके बाद जून 2020 में जो एंटर किया उसने 2021 मिड तक तो रैली चल रही थी, तो उसको लगा आके पैसे डालने होते बढ़ते, पैसे डालने होते बढ़ते, तो उसको लगे यार मैं पागल हूँ कि डेट में डालूंगा। उससे और एक्सट्रीम है कुछ मेरी, मैं मतलब हम यूजर रिसर्च के लिए बात करते हैं wint wealth के, एक बंदे ने बस क्रिप्टो में डाल रहा था, तो मैं उसको उसने पूछा आपके प्रोडक्ट में क्या होता है, मैंने बोला लगभग नौ दस परसेंट रिटर्न मिलता है। तो बोला कब कितने टाइम के लिए, मैंने बोला साल का। बोला है क्रिप्टो में तो दिन में मिलता है। <laughs> तो, तो वो जब वो, अब उन्होंने देखा कि वो गिरता भी है, तब उसका वो मतलब तब you appreciate different asset classes. तो रिसेशन में ये होता है कि लोग थोड़े वाइज बन जाते हैं। होता क्या है कि जब भी आदमी ऐसा एक साइकिल देखता है ना तो उसको डेट का इंपॉर्टेंस पता चलता है कि if like if if somebody is new in the market, उसका एक्सपेक्टेशन पंद्रह परसेंट है लाइक, तो उसको दस परसेंट का product will look very unattractive. In fact, uh, we we say it inside and we believe कि it's not our job to convince someone that ten percent, nine percent return is great. It's our job to br- bring great assets for someone who is already looking for ten, nine, ten percent, right? And वो कब आता है कि जब तुम एक साइकिल के बाद तुम्हारे एक्सपेक्टेशन रैशनलाइज होते हैं, तुम एक वाइड चॉइस, वो अल्फा की जगह तुम सोचने लगते हो कि मार्केट से अल्फा मिलने की जगह मार्केट इतना रिटर्न मिले तो भी मेरा वेल्थ क्रिएट हो जाएगा। ये जब रैशनलाइजेशन ऑफ एक्सपेक्टेशन जो होता है ना, और वो कोई भी दो तीन साल की स्टॉक मार्केट की जर्नी के बाद आता है, stock market as in direct stocks या इक्विटी म्यूचुअल फंड दोनों से। इसलिए हमारा टारगेट ग्रुप भी wint wealth में वही है, जो थर्टी प्लस जो जनता है ना, उनको पता होता है कि हाँ मेरा डेट में पोर्शन होना चाहिए दस पंद्रह परसेंट। उनके लिए हम एसेट्स ला रहे हैं कि जो एसेट शॉर्ट मैच्योरिटी के हो, ताकि आपकी शॉर्ट गोल के लिए काम आए, नौ दस ग्यारह परसेंट रिटर्न होगा, like safer to stocks but higher risk than FD वाले जो दो साल के अंदर मैच्योरिटी, तो आपके शॉर्ट टर्म गोल के लिए उनको पता है कि मुझे यहाँ डालना है, मेरा रिस्क कैपिटल थोड़ा ज्यादा है, तो उस टाइप के एसेट हम wint wealth पे ला रहे हैं, राइट।
तो आप आप बात करते हो क्या क्लाइंट से कि जो मतलब जो आपका क्लाइंट बन जाता है आप उससे बात करते हो कि भाई तुम हाथ जला के आए हो या स्टार्टिंग से ही आ गए हो?
नहीं, मैं बोल रहा हूँ कि मतलब अभी तो मैं बता सकता हूँ कि 99% ऑफ our clients are हाथ जला के आए।
हाथ जला के ही आए हैं।
हाँ, हम हम चाहते ही नहीं कि हम किसी को जाके कन्विंस करें कि ये प्रोडक्ट में पैसा डालो।
<laughs>
हम तो मानते हैं कि हमारा काम है कि भाई जिसको ये डालना है उसको एजुकेट करो, अब उसको चॉइस डिसाइड करना है तो इसको डालना है कि नहीं, हमारा काम ही नहीं है सेल करना।
आप वो वाले पेरेंट हो जो पहले बच्चा जो जहाँ जिद करना ना ये यहाँ कूद के आना है, हाँ कूद ले, फिर लगेगी ना हो गया चला जा चलते हैं। <laughs>
हाँ नहीं, और as a business that's also not right. मतलब अगर मुझे सेल नहीं करना है तो मैं किसी को ये बोलने नहीं लगा ये ग्रेट रिटर्न है। मेरा मानना है पर्सनली ये ग्रेट प्रोडक्ट है, क्यों, वो मेरा एक व्यू पॉइंट है।
राइट। और वो भी you, you need not agree with it. ये हाँ, इसलिए हम एजुकेट करते हैं कि इसमें ये रिस्क है, ये रिस्क है, ये रिस्क है, एंड हर एसेट में हम पर्सनली पैसा डालते हैं, एज ए कंपनी भी पैसा डालते हैं, राइट। अब उसके बाद जिसको खरीदना है खरीदे। तो इसलिए फिलोसॉफी पहले से बहुत क्लियर है कि हमको सेल नहीं करना है, हमको एजुकेट करना है। अब एजुकेट उसको ही करोगे जिसको इंटरेस्ट है। तो इसलिए हमारा पूरा टीजीबी है वो लेट स्टेज है, जो मार्क जो रिसेशन वाला देखा है ना जिसने साइकिल, तो वहाँ बिहेवियर चेंज होते हुए तो क्लियरली दिखता है कि जैसे रिसेशन नहीं मतलब एक मार्केट क्रैश जिसने देखा है, मिनी मार्केट क्रैश, वो वहाँ से यूजर का बिहेवियर तो चेंज होता ही होता है
तो I think in अ वे ये क्रैश इंपॉर्टेंट है, और जितना लाइफ में आपने जल्दी ये ऑब्जर्व कर लिया उतना आप संभल जाते हो फ्यूचर के लिए।
अगर ये छोटे छोटे क्रैश नहीं होंगे ना तो एक बहुत बड़ा क्रैश होगा, और जब वो बहुत बड़ा क्रैश होगा तो लोगों की पूरी लाइफ सेविंग, पूरी वेल्थ निमट जाएगी। तो ये छोटे छोटे क्रैश आई से काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये रियलाइजेशन, नॉलेज, एजुकेशन देने के लिए कि भाई ये ऐसा डाउनटर्न भी आ सकता है, क्योंकि डाउनटर्न देखो कभी ना कभी तो आना है। ये कि छोटे छोटे स्ट्रेस रिलीज हो जाए या पूरा बबल पूरा बन के एकदम बर्स्ट हो।
इनफैक्ट। और ये लोगों को ना समझने से चमकता नहीं है कि इक्विटी की वॉलेटिलिटी क्या होती है। अगर आप किसी से पूछोगे ना दस साल के निफ्टी का रिटर्न क्या रिटर्न होगा, तो लोगों का जनरल एक्सपेक्टेशन है दस, ग्यारह, बारह। बट जब मार्केट बॉटम पे आया था मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी में, आ, कुछ तेईस या छब्बीस मार्च के आसपास, तब दस साल का निफ्टी का X I R two point three percent या टू पॉइंट सिक्स परसेंट, दस साल का मतलब, राइट, इतने लंबे इक्विटी टेन्योर का टू पॉइंट सिक्स मतलब क्या हो गया वो।
दस साल का,
बट होता है। अब जब ये देखता है ना तब उसको सीख मिलती है कि भाई पूरा पैसा इक्विटी में नहीं लगाना चाहिए, मेरे को डाइवर्सिफाई करना बहुत इंपॉर्टेंट।
राइट राइट राइट। और स्पेशली अगर आप सोचो कि किसी को 2020 में ही रिटायर होना होता, उसके क्या हाल होते।
यस यस
अब, अब मैंने जब डीमैट अकाउंट खुलाया था तो चेक दिया था दस हज़ार का, और हार्ड वो हार्ड कॉपी वाले फॉर्म्स थे कम से कम,
यस, मैंने भी दो हज़ार सोलह में खुलवाया था।
मैंने अभी 2016। <laughs> तो वो अगर हर किसी को कहा जाए, मान लो अभी हम वापस 2016 में चले जाते हैं और हम कंटेंट बना रहे हैं इस पे फाइनेंस पे, but there are there is no one knows Zerodha अभी, नो वन नोज wint wealth तो आया ही नहीं है, बट हम लोग हैं, मान लो हम यूट्यूबर्स हैं, हम कंटेंट बना रहे हैं, हम कितना भी पुश कर करके परेशान हो जाते हैं ना, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करता, क्योंकि करना ही बहुत मुश्किल है।
यस, I agreed.
कौन जाएगा ऑफिस में, बैंक में, ब्रोकरेज खोलने, म्यूचुअल फंड कराने। तो अब क्यों कर रहे हैं लोग, उसका बहुत बड़ा रीजन ये है कि करना कन्वीनियंट है। People make convenient decisions, people never make right decisions.
हाँ नहीं, नहीं, that is true ना। If people make convenient decision not right decision, they will make a conveniently wrong decision, right? And वही होने वाला है कि if you don't, if you are not wise enough, the stock market is best place to lose money, right? तो मतलब इट्स, इट्स प्रूवन, मतलब डेटा है, सब है, सब है, राइट?
Vijay Kedia sir का मैंने वो अटेंड किया था session Mint mutual fund conclave में, परसों की परसों तरसों की बात है। They said market में मनी, पैसा बनाना is very simple but it is not easy.
I think rationalization expectation is very important कि अगर आप पैसिव इन्वेस्टर हो ना, don't chase alpha. मुझे तो यही लगता है अल्फा की चीज में ना, आ, रिस्क मतलब in fact I read somewhere when you chase something higher return higher risk, right? Higher risk is guaranteed, higher return is probable.
Right.
तो अल्फा में यही होता है कि अल्फा से मुझे लगता है आर्बिट्राज चूज करना चाहिए, और वो लाइक आर्बिट्राज मिल रहा है तो कहीं जाना चाहिए, बट अल्फा चूज करने में बहुत बहुत लाइक अल्फा को चेज करने में बहुत रिस्क होती है और वो पैसिव इन्वेस्टर को नहीं करनी चाहिए। अगर आपको अल्फा चेज करना है then like you should have somebody who is an expert who does this job full time and rely on their expertise through small case और थ्रू पीएमएस या थ्रू रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर, इनके थ्रू करना चाहिए। बट खुद से अल्फा चेज करना ये बहुत बहुत मतलब बहुत स्लिपरी स्लोप वाला और बहुत अनवाइज डिसीजन है for some for a passive investor. And ये रियलाइजेशन जो लोग नए मार्केट में उनमें इतना स्ट्रांगली नहीं है, and because of in fact ecosystem का भी एडवर्टाइजमेंट उसी तरह की बहुत इजी है, बहुत इजी है, इजी इजी नहीं है, right? And I just wish कि लोग ये लेसन कम पैसा गवा के सीख जाए, they don't have to lose their life savings और like really large chunk of money.
Right.
Education जब इन्वेस्टर्स का हो रहा है तो उनको बता रहे हैं कि स्टॉक मार्केट ये है वो है, उसके साथ एक्सपेक्टेशन भी अगर सेट कर दी जाए ना तो काफ़ी सही रहेगा।
हम्म
स्टॉक मार्केट ऐसा एसेट क्लास है जहाँ तुमको 10 से 14% रिटर्न मिलेगा, इसके ऊपर चेज मत करो।
हम्म हम्म
अच्छे, अच्छा मार्केट होगा तो 5 साल में 14% मिल जाएगा, बुरा होगा तो नेगेटिव जाएगा, बट लॉन्ग टर्म में let's say 10 से 14 के बीच में ही तुम्हारे रिटर्न्स रहेंगे।
हम्म हम्म
तो go with that expectation, don't chase 20% plus kind of returns.
Hmm
99.99 plus percent जनता वो अचीव नहीं कर पाएंगे, 1% कर, कर पाएंगे, बट वो एक्सेप्शनल लोग होंगे। तो I think वो जो एक्सेप्शनल लोग हैं खाली उन्हीं के लिए है कि they should be chasing that alpha. 99% should be content with the average returns which market will deliver, which will be between 10 to 14%.
Right. And when we talk about exceptional लोग ना, मेरा पर्सनली ऐसा मानना है, अभी जैसे अपन वॉरेन बफेट के बारे में अगर कोई ऐसा बोल दे कि ये तो तुक्के में बन गए टॉप इन्वेस्टर, तो शायद उनको भी लग जाएगा। बट अगर अपन वैसे बर्ड्स आई व्यू से एनालाइज करें कि अगर दुनिया में सौ लोग हैं और सौ के सौ लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं तो कोई तो टॉप पे रहेगा। तो हो सकता है आपके एनवायरनमेंट ऐसा है, आपके you know आपका बैकग्राउंड ऐसा है जो आपको अलाउ करता है वहाँ पे जाने का। कई बार ऐसा होता है कि आप लोग सोचते हैं ज़्यादा सीख लेंगे तो ज़्यादा कर लेंगे, but it's a combination of a lot of things. For example Bill Gates और ये उस दौरान के जितने भी बिलियनियर्स निकले, वो इसलिए निकले क्योंकि उनके ज़माने में कॉलेज में कंप्यूटर्स आ गए थे, हमारे नहीं आए थे। तो उनको वो नंबर ऑफ आवर्स ज़्यादा मिल गए, उनका रिसर्च और उनका बैकग्राउंड पूरा चेंज हो गया और हमारा कुछ अलग ही है। तो ये कहना कि अच्छा जितना जो जितना मेहनत करेगा वो उतना आगे पहुंच जाएगा, ये थोड़ा सा मेरे हिसाब से आ, कम है, और बाकी आपका एनवायरनमेंट आप पे बहुत इम्पैक्ट डालता है।
यस, मतलब मतलब जैसे अगर लेट से I like मेरा ऐसा, मैं मैकेनिकल इंजीनियर हूँ और मेरे पास कोई फाइनेंस की डिग्री नहीं है, ठीक है। तो I accidentally stumble upon this. अगर वो एक्सीडेंट नहीं होता तो मैं नहीं बना पाता कुछ फाइनेंस में तो एटलीस्ट, राइट। तो ये तो ट्रू है ना, मतलब ये बहुत लार्जर फिलोसफी की बात है कि like how people perceive luck कितना होता है, प्रिविलेज कितना होता है, एफर्ट कितना होता है। I think it is luck plus effort. Without effort will not happen, but without luck also it, it will not happen.
हाँ, इस पे मैंने और ऋषभ ने एक सेपरेट पॉडकास्ट किया है। एक्चुअली LLA की स्टोरी भी ऐसी ही है। इनफैक्ट हमने पॉडकास्ट का नाम भी ये लिखा है, LLA का सक्सेस is a तुक्का, 3 मिलियन सब्सक्राइबर्स is a तुक्का, क्योंकि हम दोनों जैसे मिले ना, वो भी बहुत ही बड़ा कोइंसिडेंस था। और एक नहीं, दो तीन कोइंसिडेंसेस थे एक के बाद एक। वो तीनों में से कोई एक भी नहीं होता तो मैं आज कहीं और होता, वो कहीं और होते, एंड LLA नहीं बनता।
Yeah, I think majority of the like events that happen in life happen by luck only. Like, I mean, like I did my BTech from IIT. Till 11th, I did not, hadn't even heard about IIT. मेरे तीन दोस्त किसी कोचिंग सेंटर में जा रहे थे, उनसे पूछा मैंने कहाँ जा रहा हूँ, उन्होंने बोला कोचिंग के लिए जा रहा है आईआईटी की। तब मैंने कहा कि आईआईटी होता क्या है। कॉलेज में गया तब मैंने सीएफए के बारे में सुना, तब फाइनेंस के बारे में सुना, और अभी हम लाइक फाइनेंस के इतने कॉम्प्लेक्स प्रोडक्ट्स बना रहे हैं। Because I had those three friends, I went into IIT. वहाँ पे मेरे सीनियर सीएफए परस्यू कर रहे थे, then I came to know about finance. तो all these like major events, I think luck का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल तो है ही।
लक का रोल है, हमारा इतना सा रोल है कि we say yes to a lot of things.
And you keep at it, effort मारते रहना पड़ता है।
And लाइक wint के हम लाइक चार को फाउंडर्स हैं, चारों, हाँ अब पांच हैं, सारे आईआईटी से हैं, 2012 बैच के हैं, and we did not know each other.
पाँच,
Imagine, it's out of pure coincidence.
हाँ,
Like हम कैसे मिले, Ajinkya एंड विनय कैसे मिले, like four of us are now together, even though from being from the same like year of graduation.
Nice. <laughs> ये भी होता है मेरे सुना, अलग अलग आईआईटी से या सेम आईआईटी से?
नहीं, मैं रुड़की से हूँ, शशांक एंड विनय बॉम्बे से हैं, Ajinkya अभी गांधीनगर से हैं।
गांधीनगर।
So Ajinkya and Anshul, thank you so much, आपने टाइम निकाला संडे को आपके बहुत बड़े ऑफिस में बुलाने के लिए, जो कि बहुत ही कूल है। अब हमारे ऑफिस गोल्स मिल रहे हैं ये देख के, and thank you so much. I believe ये इससे लोग कुछ सीखेंगे।
Yes, thank you.
Thank you, thank you.
बात करके भी मजा आया, thank you.
I hope आज के एपिसोड से आपको काफ़ी लाइफ लेसन्स मिले होंगे। इसको थोड़ा डाइजेस्ट करो, तब तक मैं एपिसोड 4 ले आऊंगा। तब तक एक काम और कर सकते हो, एक रुपए में iPhone 14, Nike sneakers, MacBook Pro, JBL home theatre या फिर वो बड़ा वाला टीवी, ये सब जीतने के लिए आप cred ऐप की ब्लैक फ्राइडे सेल में पार्टिसिपेट कर सकते हो जो आने वाली है। ये लकी ड्रॉ के साथ साथ आप अपने cred कॉइन्स को यूज करके बहुत ही बढ़िया बढ़िया प्रोडक्ट्स पे मोर देन 50% ऑफ का डिस्काउंट भी ले सकते हो। काम बहुत सिंपल है, डिस्क्रिप्शन में और टॉप कमेंट में आपको cred ऐप का लिंक मिलेगा, उसको डाउनलोड करो, साइन अप करो, अपने सारे बिल्स, चाहे क्रेडिट कार्ड हो, बिजली हो, पानी हो, कुछ भी, CRED ऐप के थ्रू ही पे करो ताकि उसके रिवॉर्ड्स में आपको मिले CRED कॉइन्स। उन CRED कॉइन्स को यूज करके आप CRED स्टोर से बहुत सारे प्रोडक्ट्स को हैवी डिस्काउंट्स पे खरीद सकते हो। काफी बढ़िया सिस्टम नहीं है? CRED आपको याद भी दिलाता है कि भैया बिल पे कर दो, लेट मत हो जाना, और आप डिसिप्लिन रहो, इस चक्कर में आपको रिवॉर्ड भी देता है। I would say CRED app download करने का बेस्ट टाइम है क्योंकि ब्लैक फ्राइडे सेल आने वाली है। Link is in description, checkout जरूर करना। And I will be back with episode 4 soon. Thank you.
तो यहाँ Anshul जी के जलवे चल रहे हैं। मैं दो गेम हार चुका हूँ, मतलब दूसरा गेम चल रहा है और मैं शायद दूसरा भी हारूंगा इनसे। <laughs> ओ हो गया,
ओहो ओहो, क्या गया यार,
ये वीडियो पे आना चाहिए था। वीडियो पे आया ना ये?
अब देखना पड़ेगा। <laughs> तो Ajinkya को ब्लैक बॉल हिट करनी है, यहाँ मारेंगे तो बाउंस ऐसे करके बाउंस होगा।
ठीक है, बहुत अच्छा।
सेट करके दो मस्त।
अब बस जो टीम ये ब्लैक बॉल डाल देगी वो जीतेगी, बट मुझे मेरी किस्मत पे बिल्कुल भरोसा नहीं है।
कहाँ भी रख सकते हो।
वाह रे वाह, जीत गए भाई, जीत गए।
नहीं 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 नहीं, ये पूरा रिकॉर्ड हुआ है, मैं जीत गया।
गुड गुड, चल well played,
Thank you so much for letting me win.
Thank you, thanks for coming over.
letting me win.
Thank you so much. तो हम ये क्या है ये बताओ?
Open butter masala dosa.
This is butter, इतना इतना सारा बटर दिया है। और दिस इज़ वो डोसे का masala and dosa, and this is masala dosa.
हाँ, वो मिक्स करना है।
तो यार एक बात बताओ, इसको मिक्स कर लेंगे तो टेस्ट तो यही होगा।
हाँ। नहीं नहीं, ये ये पूरा टेक्सचर ही अलग है।
<laughs> अच्छा ठीक है, <coughs> सॉरी।
इसमें पोड़ी भी ज़्यादा डाला है, देखो ना, ये मसाला दिख रहा है, गजब डाला।
ओके, हाँ काफ़ी सही, काफ़ी सही।